आज के इस वीडियो में हम प्राचीन इतिहास का संपूर्ण अध्ययन करेंगे, परीक्षा के लिए जो आपके महत्वपूर्ण होगा। आप लगातार इस ग्रुप में बने रहिए। थोड़ा इरेगुलरिटी चल रही थी क्योंकि परीक्षाएँ कई बीच में थी लोगों की। मेंस की परीक्षा 18 अक्टूबर से है, तो 18 से 22 अक्टूबर मान के चलिए थोड़ी सी इरेगुलरिटी बनी रहेगी, लेकिन उसके बाद लगातार 15 दिसंबर जो परीक्षा है आपकी, जो हमने अभी तक सामग्रियां दी हैं उनका आप अध्ययन करते रहिए। कुछ और बाकी है, हर एक सेगमेंट का एक वीडियो बनाएंगे, उससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। बाकी जो ग्रुप में हमने कोडिंग दी है और भी जो चीज़ें दे रहा हूँ उसको, उसको तैयार करते चलिए, ठीक है। तो आइए प्राचीन इतिहास देखते हैं। इतिहास दोस्तों मानव अतीत का, मानव के अतीत का केवल अध्ययन मात्र नहीं है, बल्कि वर्तमान में रह करके निष्पक्ष स्रोतों या साधनों के द्वारा मानव के संपूर्ण अतीत का बहुपक्षीय अर्थात सभी पक्षों का अध्ययन करते हैं और प्रेरक अध्ययन है। प्रेरणा क्या हमको मिलती है उसके अध्ययन से, तो यह संपूर्ण चीजें इतिहास को व्याख्यायित करती हैं। प्रसिद्ध विद्वान गेटे का कहना है कि इतिहासकार का कर्तव्य मिथ्या से, झूठ से सत्य को, अनिश्चित से निश्चित को, अग्राह्य से संदिग्ध को पृथक कर देना है, अलग कर देना है। ऐतिहासिक ग्रंथ कल्हण की राजतरंगिणी में इतिहास के संबंध में एक कथन महत्वपूर्ण है कि श्लाघ्यः स एव गुणवान राग द्वेष बहिष्कृता भूता अर्थ कथने यस्य यथे यस्येव सरस्वती। तो सेम यही बात इसमें कही गई है, इतिहास के महत्व के बारे में बताया गया है। समय के साथ अतीत की घटनाओं को देखने की दृष्टि में निरंतर परिवर्तन इतिहास की विशेषता होती है। अतः इतिहास वर्तमान एवं भविष्य दोनों को प्रेरित करता है। इसकी गलत व्याख्या सभ्यता के लिए घातक सिद्ध हो सकती है। ऐतिहासिक तथ्य जो होते हैं वो सत्य होते हैं, किंतु देश काल परिस्थिति के अनुसार इन तथ्यों की व्याख्या में परिवर्तन एवं विकास होता रहता है। आप देखते हैं कि कई चीजों को लेकर इतिहासकारों में मतभेद रहता है। जैसे हड़प्पा काल का जो पतन हुआ वो क्यों हुआ, उसके कई कर कारण, हर कोई कई कारण बताता है। आर्य भारत में कहाँ से आए, इसको लेकर बहुत मतभेद है। तो, तो देश काल परिस्थिति खोज छानबीन जो भी चीजें पुरातात्विक स्रोत या जिस तरह के स्रोत मिलते हैं उसके अनुसार परिवर्तित होती रहती हैं चीजें, लेकिन जो परिणाम आते हैं वो उस समय के अनुसार, उस परिस्थिति के अनुसार सही होते हैं, सत्य होते हैं।
प्राचीन भारतीय इतिहास के ऐतिहासिक साधन स्रोत क्या हैं जानने के लिए इतिहास के बारे में, तो प्राचीन भारत के बारे में हम चार प्रकार के स्रोतों से हमको पता चलता है प्राचीन इतिहास के बारे में, जिसमें पहले आते हैं पुरातात्विक स्रोत, दूसरे साहित्यिक स्रोत, तीसरा यात्रियाँ, यात्रियों के जो विदेशी यात्री आए उनके विवरण, और चौथा सिक्के जो प्राप्त हुए हैं, न्यूमिस्मेटिक्स। पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत अभिलेख आते हैं, शिलालेख आते हैं, स्मारक भवन आते हैं, उनमें अंकित जो चीजें हैं, मूर्तियाँ, वहाँ की चित्रकला, उससे पता चलता है कि, कि कैसा धर्म था, किसकी पूजा की जाती थी। भौतिक पुरावशेष जो पुरावशेष रह जाते हैं उससे पता चलता है कि क्या इस्तेमाल लोग करते थे, किन किन चीजों का। धार्मिक में वैदिक ग्रंथ जो कि चार हैं, ब्राह्मण साहित्य, आरण्यक, उपनिषद, उपनिषदों की संख्या कितनी है? 108। महाकाव्य जो रामायण और महाभारत महाकाव्य हैं, पुराण जिनकी संख्या 18 है, स्मृतियाँ और दर्शन, छह प्रकार के दर्शन हैं। ये सभी धार्मिक साहित्यों में आते हैं, धार्मिक स्रोतों में। ब्राह्मणेतर साहित्य जिनमें बौद्ध ग्रंथ, जैन ग्रंथ, संगम साहित्य, इनसे प्राप्त हमको पता चलता है। इसके अलावा लौकिक साहित्य, इसमें ऐतिहासिक ग्रंथ, जीवनी ग्रंथ, सामान्य साहित्य, ये सभी साहित्यिक स्रोत के अंतर्गत आते हैं। यूनानी यात्री, यात्रियों के विवरण में यूनानी यात्री कुछ है जिसमें मेगास्थनीज इंडिका जिन्होंने लिखी थी, डाइमेकस, डायोनिसियस, डायनोसियस, टालमी जिन्होंने जियोग्राफी नामक पुस्तक लिखी थी, प्लिनी जिन्होंने नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक लिखी थी। इसके अलावा चीनी यात्री जो आए फाह्यान, संयुगन या शुंगयुन, ह्वेन स्वांग, इत्सिंग, ये चीनी यात्री थे, या फिर अरबी यात्री अलबरूनी, इन सभी के विवरण से हमको प्राचीन इतिहास के बारे में पता चलता है। इसके अलावा सिक्के जिसमें आहत व पंचमार्क सिक्के, स्वर्ण सिक्के, ताम्र एवं कांसे के सिक्के, चित्रयुक्त सिक्के, तो ये सभी प्राचीन इतिहास को ज्ञात करने के स्रोत हैं। कुछ बिंदु जो महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए, प्राचीनतम अभिलेखी साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो हड़प्पा सभ्यता से। प्राचीनतम अभिलेखी साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? हड़प्पा सभ्यता से। प्राचीनतम शिलालेख दोस्तों मौर्य शासक अशोक के प्राप्त होते हैं। भारत के इतिहास का निर्माण सत्रह सौ चौरासी में गठित एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल से माना जाता है। भारत में इतिहास की शुरुआत ठीक एक विषय के रूप में सत्रह सौ चौरासी में गठित एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल से मानी जाती है।
भारत में पुरातत्व विभाग की स्थापना दोस्तों 1861 में हुई, जिसके पहले अध्यक्ष कनिंघम, जेम्स कनिंघम थे। लॉर्ड कर्जन के समय एंशियंट मोनूमेंट एक्ट 1904 में पारित हुआ। किसके समय में? लॉर्ड कर्जन के समय में। संविधान के अनुच्छेद उनचास में पुरातात्विक महत्व के स्मारकों के संरक्षण का प्रावधान दिया गया है। अनुच्छेद उनचास मतलब ये नीति निदेशक तत्वों में दोस्तों आता है। पुराणों को ऐतिहासिक महत्व के कारण इतिहास पुराण जैसे शब्द से पुकारा गया है। कुछ एग्जाम पॉइंट्स एग्जाम्स के लिए देख लीजिए। भारत में सर्वप्रथम डॉक्टर प्राइमरोज से, नाम याद रखिएगा, पूछा जा चुका है पीसीएस की परीक्षा में। भारत में सर्वप्रथम डॉक्टर प्राइमरोज नामक अंग्रेज ने लिंग सुगुर से पाषाण उपकरणों को खोजा था। किसने? डॉक्टर प्राइमरोज नामक अंग्रेज ने। जॉन इवांस ने पाषाण शिल्पकारी की खोज खोज की थी। आप ये सन और जगह याद रखिएगा। अठारह सौ तिरपन नर्मदा घाटी जबलपुर में पाषाण शिल्पकारी की खोज की थी। रॉबर्ट ब्रूस फुट, इनके बारे में कई बार पीसीएस परीक्षा में पूछा जा चुका है। अठारह में ये कौन थे? तो भूवैज्ञानिक थे। पुरातत्व शास्त्री भी आता है तो इतिहासकार भी आता है, लेकिन ये भूवैज्ञानिक थे रॉबर्ट ब्रूस फुट। सर्वप्रथम पल्लवरम नामक स्थल की खोज की थी इन्होंने। प्रायः पाषाण काल तीन लाख ईसा पूर्व से आठ हजार ईसा पूर्व तक मान्य है, किंतु कुछ विद्वान इसे चौदह लाख वर्ष पूर्व अर्थात चौदह लाख ईसा पूर्व तक आ, किसके आधार पर? महाराष्ट्र के बोरी से प्राप्त पाषाण जो उपकरण हैं उनके आधार पर चौदह लाख वर्ष या ईसा पूर्व तक मानते हैं। पृथ्वी पर प्राचीनतम मानव अफ्रीका का माना जाता है, पचास लाख वर्ष पूर्व का निग्रो निग्रोइट प्रजाति का जो मानव है, जबकि भारत में इसी प्रजाति के मानव लगभग तीन लाख वर्ष, कहां पे? हथनौरा या नाम याद रखिएगा, मध्य प्रदेश में हथनौरा नाम का जगह है। इसके अलावा सराय नाहर एवं मदहदा जो उत्तर प्रदेश में है, वहां से प्राप्त साक्ष्य के आधार पर किसका? निग्रोइड प्रजाति का, ठीक, ये तीन लाख वर्ष पूर्व इसके साक्ष्य यहां पर होने के मिले हैं। शैल चित्र का प्रथम साक्ष्य दोस्तों, जो शैल चित्र जो शैल पे बनाया जाता है, गुफाओं में जो चित्र बनाया जाता है, वो कहां पे? भीमबेटका, जो मध्य प्रदेश में स्थित भीमबेटका एक गुफा है, वहां पे मिलता है। कृषि के प्रथम साक्ष्य दोस्तों मेहरगढ़ से मिले हैं, बलूचिस्तान जो पाकिस्तान में है।
कृषि के प्रथम साक्ष्य, धान की खेती का प्रथम साक्ष्य दोस्तों कोल्डिहवा जो इलाहाबाद में स्थित है वहां मिलता है। पशुपालन के प्रथम साक्ष्य दोस्तों आदमगढ़ में जो मध्य प्रदेश में स्थित है, पशुपालन के प्रथम साक्ष्य वहां पे मिलते हैं। एवं बागौर में, राजस्थान में, आदमगढ़ और बागौर में पशुपालन के प्रथम साक्ष्य मिलते हैं। मानव द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु कौन सी थी? तांबा। ये नौ पाषाण काल में यूज होती थी। तो मानव द्वारा प्रयुक्त प्रथम धातु पूछा जाए तो तांबा। भारत में शुतुरमुर्ग का साक्ष्य कहां से स्थित, कहां से मिला है? पटने पुरा स्थल से। कहां? महाराष्ट्र में स्थित है। बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं ये, याद रखिएगा। शास्त्रों में इतिहास को, अर्थशास्त्रों मतलब अथर्ववेद में मुख्यतः इतिहास को पांचवां वेद माना गया। आप, आपसे पूछेगा कि किस वेद में इतिहास को पांचवां वेद माना गया है तो अथर्ववेद में। छांदोग्य उपनिषद में श्री कृष्ण स्वयं को मुनियों में कपिल तथा विषयों में इतिहास बताते हैं। किसमें? छांदोग्य उपनिषद में। याद रखना है आपको, छांदोग्य उपनिषद में श्री कृष्ण स्वयं को मुनियों में कपिल तथा विषयों में इतिहास बताते हैं। ये सब बहुत महत्वपूर्ण चीजें हैं, आपको याद रखनी है। इतिहास का पिता किसे, जब बार बार वीडियो सुनेंगे, दो की स्पीड भी कर लीजिएगा, सुनिएगा तो आपको खुद ही याद हो जाएगा। इतिहास का पिता किसे कहते हैं? तो हेरोडोटस को दोस्तों। सामान्यतः यूनानी विद्वान हेरोडोटस को, जिनकी पुस्तक हिस्टोरिका थी, चार सौ चौरासी चार सौ पच्चीस ईसा पूर्व के मध्य लिखी मानी जाती है, उसको माना जाता है इतिहास का पिता हेरोडोटस को। इतिहास के निर्माण में चार प्रमुख स्रोत जैसे हमने आपको बताया। प्रागैतिहासिक युग का ज्ञान दोस्तों पुरातत्व से प्राप्त होता है। भारत में पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना अठारह सौ इकसठ में सर अलेक्जेंडर कनिंघम के नेतृत्व में हुआ। काल विभाजन के आधार पर तीन प्रकार के इतिहास माने जाते हैं। इतिहास कौन तीन प्रकार के ऐतिहासिक काल माने जाते हैं, कौन कौन से? प्रागैतिहासिक, जिसका कोई लिखित विवरण नहीं होता है उसको प्रागैतिहासिक काल कहते हैं, जैसे पाषाण काल। आद्य ऐतिहासिक काल दोस्तों, जिसका लिखित विवरण होता है लेकिन उसकी लिपि पढ़ी न जा सकी हो तो, तो वह कौन सा है? आद्य ऐतिहासिक काल, जिसमें हड़प्पा काल को रखते हैं, क्योंकि हड़प्पाई लिपि जो चित्राक्षर लिपि है उसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है, तो लिपि तो प्राप्त हुई लेकिन पढ़ा नहीं जा सका है। वहीं ऐतिहासिक काल दोस्तों, इसमें लिखित साक्ष्य होता है लेकिन पठनीय भी होता है, अर्थात उसको पढ़ा जा सकता है, समझा जा सकता है, जैसे वैदिक सभ्यता। पुराणों में दोस्तों काल विभाजन क्रमशः सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग में किया गया है। किसमें? पुराणों में। दस अवतारों में राम त्रेता से तथा कृष्ण द्वापर से संबंधित है। भारत का इतिहास इसके निर्माण में William Jones, Cunningham Marshall, B A Smith, Max Muller, James Prinsep आदि ब्रिटिश विद्वानों की भूमिका रही, किंतु इनके द्वारा साम्राज्यवादी दृष्टि से लेखन के कारण निष्पक्ष इतिहास लेखन नहीं हो सका। देखिए, भारतीय इतिहास को देखा जाए खासकर तो हमेशा इतिहास में आज भी अगर देखा जाए तो आज का जो इतिहास बनाया जाएगा, जो यहाँ राजनीति से हमेशा प्रेरित रहेगा, हमेशा रहा भी है। जैसा राजनेता चाहेंगे वैसा इतिहास जो ऑफिशियल इतिहास लेखन है वो उनके अनुसार ही रहता है, या उनका कहीं ना कहीं प्रभाव उस पर रहता है, या फिर जो उनके अगेंस्ट लोग हैं वो एकदम वो भी गलत चीज़ें लिखेंगे। तो कुल मिलाकर के इतिहास कहीं ना कहीं राजनीति से भी प्रभावित होता है और होता आया है हमेशा से। प्राचीन भारत का वर्गीकरण किया जाए तो एक बार तेजी से यहाँ पर ओवरव्यू देख लेंगे कि आपको क्या करना, क्या क्या पढ़ना है प्राचीन इतिहास में। तो प्रागैतिहासिक काल व पाषाण काल में इसका कोई लिखित इतिहास नहीं है। इसका ज्ञान पुरातत्व से जो चीज़ें मिलती हैं, जो अस्थियां मिलती हैं या फिर जो पुरावशेष मिलते हैं उनसे प्राप्त होता है। इसका विभाजन दोस्तों पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल एवं नव पाषाण काल में किया जाता है। सिंधु सभ्यता में दोस्तों लगभग 2500 से 1500 ईसा पूर्व जिसकी जिसकी डेट मानी जाती है, इसको प्रथम नगरी सभ्यता कहते हैं। इसे ताम्र पाषाणिक एवं कांस्य सभ्यता भी कहते हैं। कांस्य सभ्यता क्यों? क्योंकि इसमें कांसे का इन्होंने प्रयोग करना सीख लिया था। तांबे और टिन को मिलाकर इन्होंने कांसे का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, कांसे का निर्माण करना शुरू कर दिया था, तो इसलिए कांस्य सभ्यता भी इसको कहते हैं। इसकी विशेषता दोस्तों मुहरों पर अंकित लेख से इस सभ्यता का ज्ञान होता है। जो मुहरों पे लेख अंकित हैं इससे इस सभ्यता का ज्ञान होता है। हालांकि ये लेख पढ़े नहीं जा सके हैं अभी तक। वैदिक काल में दोस्तों जो 1500 से 600 ईसा पूर्व, जिसको 1500 से 1000 और 1000 से 600 अर्थात ऋग वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल में बांटा गया है वैदिक काल को भी, इस सभ्यता के निर्माता आर्य थे। इनकी जीवन पद्धति कबीले, पशुपालन, कृषि के आसपास केंद्रित थी, अर्थात ग्रामीण ये सभ्यता थी। लोहे का प्रयोग आर्यों ने सबसे पहले किया। आर्य मूर्ति, देखिए लोहे का ज्ञान नहीं था सिंधु सभ्यता में लोगों को, याद रखिएगा। लोहे का प्रयोग आर्यों ने किया। आर्य मूर्ति पूजक नहीं थे, इन्होंने हड़प्पा के कई तत्वों को अपनाया। मूर्ति पूजक नहीं थे इसलिए मंदिर का साक्ष्य नहीं मिलता है। इन्होंने हड़प्पा के कई तत्वों को अपनाया था। वैदिकोत्तर काल में तो कई तत्व, मतलब जैसे स्वास्तिक वगैरह का जो चिन्ह था हड़प्पा में भी मिला है, तो उसको ये भी प्रयोग करते थे।
वैदिकोत्तर काल दोस्तों 600 से 322 ईसा पूर्व से पूर्व, जो पूर्व मौर्य काल भी कहा जाता है जिसको, जिसमें महाजनपद काल भी जिसको कहते हैं, इसमें 16 महाजनपदों का उदय होता है। विदेशी हमले होते हैं, फारस के साइरस व यूनान के सिकंदर हमला करते हैं। जैन एवं बौद्ध धर्म का विकास इसी काल में होता है। इसी काल में सर्वप्रथम पंचमार्क या आहत सिक्के प्रारंभ होते हैं। तक्षशिला प्राचीनतम शिक्षा केंद्र भारत का बनता है। महान मौर्य सम्राटों का युग उसके बाद आता है, अर्थात मौर्य काल आता है 322 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में। पहली बार विशाल साम्राज्य की स्थापना होती है एवं राजनीतिक एकीकरण मौर्यों द्वारा किया जाता है। अखंड भारत की यहाँ पर संकल्पना आपको देखने को मिलेगी। मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, इसकी, इस काल की विशेषता थी, उसने इंडिका नामक पुस्तक लिखी है, जिससे प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में या मौर्य कालीन जो व्यवस्था थी, राजनीतिक आर्थिक व्यवस्था थी, उसके बारे में काफी कुछ जानने को मिलता है। यूनानी राजदूत था मेगास्थनीज। इसके संस्थापक जो थे मौर्य साम्राज्य के दोस्तों, ये चंद्रगुप्त मौर्य थे, इनके गुरु चाणक्य थे। 305 पूछता है, 300 यूनानी हमलावर सेल्यूकस निकेटर को कब पराजित किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने? 305 ईसा पूर्व में। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक लिखी थी, राजनीतिक ग्रंथ था, इसी काल में इसकी रचना की थी। ये राजनीतिक ग्रंथ है दोस्तों, याद रखिएगा, नाम तो अर्थशास्त्र है। मौर्य वंश में अशोक महानतम सम्राट हुआ, अशोक महान कहा जाता था, एवं राष्ट्रीय शासक का उसको दर्जा प्राप्त हुआ। इसके समय का जो प्रसिद्ध युद्ध है कलिंग युद्ध 261 ईसा पूर्व में होता है। अशोक के राजाभिषेक के आठवें वर्ष यह होता है, अर्थात अशोक का जो राजाभिषेक हुआ था 269 ईसा पूर्व में हुआ था, तो आठवें वर्ष में होता है। महत्वपूर्ण घटना, इसको सबसे महत्वपूर्ण घटना इसके जीवन का माना जाता है कलिंग युद्ध को, क्योंकि इसके बाद इस हृदय परिवर्तन होता है और यह धार्मिक हो जाता है पूर्णतः, जिसमें तेरहवें शिलालेख से यह ज्ञान प्राप्त होता है। आपको हमने बताया है, चौदहवां शिलालेख का हमने कोड बता दिया है, उस कोड को आप याद रखिएगा हमेशा, किस शिलालेख में क्या है पूछता है। मौर्य वंश का यह अंतिम शासक, मौर्य का वंश का जो अंतिम शासक था दोस्तों बृहद्रथ था, जिसकी हत्या उसके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने कर, आ, किया था। मौर्य वंश को उसने समाप्त कर दिया और एक नए वंश शुंग वंश की उसने स्थापना की थी। फिर मौर्योत्तर काल में दोस्तों जो कि एक सौ चौरासी ईसा पूर्व से दो सौ पचहत्तर ईस्वी तक माना जाता है, या पूर्व गुप्ता गुप्त काल भी इसको कह सकते हैं। कई छोटे बड़े राज्यों ने इस काल में शासन किया। इस काल में चार भारतीय राज्यों शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन और कलिंग के खारवेल ने शासन किया। विदेशी राज्यों में इंडो ग्रीक, शक, पल्लव एवं कुषाणों ने शासन किया। ठीक है, आर्थिक एवं जो एग्ज़ाम पॉइंट से है, आर्थिक एवं सांस्कृतिक विकास की दृष्टि से यह श्रेष्ठ काल माना जाता है। सर्वप्रथम स्वर्ण सिंह के सिक्के जो है इंडो ग्रीक व शीशे के सिक्के सातवाहनों ने चलाए थे। सर्वप्रथम दोस्तों स्वर्ण सिक्के इंडो ग्रीक ने चलाए थे और शीशे के सिक्के सातवाहनों ने चलाए थे, याद रखिएगा। शुंग वंश का संस्थापक दोस्तों पुष्यमित्र शुंग था, कर्ण वंश का वसुदेव था और सातवाहन वंश का सिमुक था। सर्वप्रथम भूमि अनुदान की प्रथा सातवाहनों ने शुरू की। मनु एवं पतंजलि शुंगों के दरबारी थे, याद रखिएगा। इन्होंने क्रमशः मनुस्मृति एवं महाभाष्य नामक ग्रंथ लिखा। शक संवत अठारह अठहत्तर ईस्वी की शुरुआत कनिष्क द्वारा की जाती है। इंडो ग्रीक दोस्तों प्रथम हमलावर थे भारत में हमला करने वाले। डेमोट्रियस प्रथम हमलावर था, लेकिन सबसे लोकप्रिय जो हुआ मिनांडर हुआ। कुषाण संस्थापक जो थे कुजुल कदबिसस था। कुषाण वंश का संस्थापक कुजुल कदबिसस था, लेकिन महानतम शासक कुषाण वंश का कनिष्क हुआ। गुप्त काल दोस्तों 275 से 550 ईस्वी तक मनाया जाता है, जिसे इसे स्वर्ण काल भी कहा, कहा जाता है। इसके संस्थापक श्रीगुप्त थे, महानतम शासक चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त द्वितीय थे। इसके अलावा समुद्रगुप्त भी, जिसे बी ए स्मिथ ने भारतीय नेपोलियन कहा है, तो समुद्रगुप्त भी विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के तरह ही महानतम शासक था इस वंश का। गुप्त काल में राजकीय भाषा संस्कृत थी, राजकीय चिन्ह गरुड़ था। नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कालिदास एवं आर्यभट्ट गुप्त काल के नवरत्न कहे जाते थे। इसके अलावा वाराहमिहिर गणिताचार्य भी इस इनके दरबार में रहते थे। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त द्वारा की गई थी। प्रयाग प्रशस्ति यह समुद्रगुप्त से संबंधित है, जिसका लेखक हरिखेड़ है। फाह्यान चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। मेहरौली लोक लौह लेख जो है चंद्रगुप्त द्वितीय का ही है। सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के और सर्वाधिक अभिलेख गुप्त शासकों ने जारी किए। सती लेकिन सब, सब सर्वश्रेष्ठ जो स्वर्ण सिक्के थे, सर्वश्रेष्ठ मतलब सबसे अच्छी क्वालिटी की वो कुषाण शासकों ने, सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के गुप्त शासकों ने और सर्वाधिक अभिलेख गुप्त शासकों ने। सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य दोस्तों मध्य प्रदेश के एरण अभिलेख से प्राप्त होता है। गुप्त काल में हूण आक्रमण तोरमाण के नेतृत्व में स्कंदगुप्त के समय में हुआ था। गुप्तोत्तर काल दोस्तों 550 से 700 ईस्वी में क्षेत्रीय शक्तियों के मध्य संघर्ष का काल इसको कहा जाता है। पुष्यभूति वंश के हर्षवर्धन की गतिविधियाँ इस काल की महत्वपूर्ण घटना रही। कन्नौज का मौखरी वंशी वंश, बल्लभी का मैत्रक तथा बंगाल का गौड़ वंश मुख्य इस समय के राजवंश थे। हर्षचरित लेखक बाणभट्ट, हर्षचरित का लेखक कौन था? बाणभट्ट। चीनी यात्री हेनसांग हर्ष के काल में ही आया था। इस काल में सत्ता संघर्ष का केंद्र कन्नौज हो जाता है, जिसे महोदय नगर भी कहा गया है।
कन्नौज को लेकर ही त्रिपक्षीय संघर्ष होता है, जिसमें राजपूत युग एवं दक्षिण भारतीय राज्य के बारे में आप पढ़ेंगे 700 से ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक। दक्षिण भारतीय राज्यों में प्राचीनतम जो थे चोल, चेर, पांड्य हैं, जिनका उल्लेख अशोक के अभिलेख में भी मिलता है। त्रिपक्षीय शक्तियों में बंगाल के पाल, दक्षिण के राष्ट्रकूट एवं उत्तर भारत के गुर्जर प्रतिहार शामिल थे। लगभग 300 वर्षों तक इनके मध्य संघर्ष होता है। राजपूतों के अंतर्गत पृथ्वीराज रासो के अग्निकुंड सिद्धांतों के अनुसार प्रतिहार एवं परमार, चालुक्य एवं चौहान आते हैं, ये अग्निकुंड से निकलते हैं। इसी काल में भारत पर मुस्लिम हमलों का प्रारंभ होता है। देखिए, केवल ओवरव्यू ले रहे हैं, बाकी सारी बातें हम बाद में पढ़ेंगे। एक बार आप जान लीजिए क्या-क्या पढ़ना है, विस्तार से अभी हम देखेंगे चीजों को, इसलिए परेशान मत होइएगा। आर्थिक दृष्टि से यह कृषि प्रधान काल था। इस काल में बड़े मंदिरों का निर्माण हुआ। खजुराहो के मंदिर चंदेल वंश ने, एलोरा का कैलाश मंदिर राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने बनवाया। दक्षिण भारत में चोलों के नेतृत्व में बड़े साम्राज्य का निर्माण एवं रामानुज के नेतृत्व में भक्ति आंदोलन का प्रारंभ महत्वपूर्ण घटना है इस काल की। वर्तमान में इतिहास का पुनर्लेखन नए दृष्टिकोण से किया जा रहा है। विष्णु पुराण में जिस भारत का वर्णन मिलता है उसी के इतिहास का आगे वर्गीकरण किया गया है। उत्तरम यत् मुद्रस्य हिमाद्रेश्वेय दक्षिणम वर्ष तद भारतम नाम भारती यत्र संतति। इतिहास का वर्गीकरण किया जाए दोस्तों तो पुरातात्विक स्रोतों के आधार पर आज भारत का इतिहास लगभग तीन लाख ईसा पूर्व, कुछ विद्वान पांच लाख ईसा पूर्व ही मानते हैं, लेकिन मैक्सिमम तीन लाख ईसा पूर्व ही मानते हैं, से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक ऐतिहासिक अध्ययन का विषय है। इसे तीन लाख ईसा पूर्व से ग्यारह सौ बानवे ईसा ईस्वी तक प्राचीन भारत, ग्यारह सौ बानवे से सत्रह सौ सत्तावन तक मध्यकाल या मध्य भारतीय इतिहास और सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी युद्ध से आजादी तक अर्थात उन्नीस सौ सैंतालीस तक आधुनिक भारतीय इतिहास में बांटा गया है। कुछ उपनिवेशवादी एवं साम्राज्यवादी इतिहासकारों ने प्राचीन भारत को हिंदू, मध्यकाल को मुस्लिम इतिहास के रूप में वर्गीकृत किया है, जो कि तर्कसंगत नहीं दिखता है। प्रागैतिहासिक काल दोस्तों देखो, प्री हिस्टोरिक एज, पाषाण काल जिसमें आता है, मानव एवं प्रकृति के मध्य संघर्ष का काल माना जाता है। प्रागैतिहासिक काल जिसकी लेखन सामग्री नहीं मिलती है, सिर्फ पुरातात्विक साक्ष्य मिलते हैं, में मानव पूर्णतः प्रकृति पर निर्भर था तथा पाषाण उपकरणों की सहायता से या पाषाण जो पत्थर के औजार थे उनकी सहायता से शिकार एवं खाद्य खाने का इंतजाम करता था, लगभग पांच से तीन लाख ईसा पूर्व में। इसे इतिहासकारों द्वारा क्रमशः पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल में बांटा गया है, क्योंकि इसमें पत्थरों का अधिकतर इस्तेमाल किया जाता है।
पूरा पाषाण काल, इस काल के लोग पशुओं का शिकार करके जीवन यापन करते थे। ये लोग पहाड़ों एवं वृक्षों पर निवास बनाकर रहते थे। पूरा पाषाण कालीन संस्कृति के अवशेष सोहन नदी घाटी, बेलन नदी घाटी, नर्मदा नदी घाटी एवं भोपाल के पास भीमबेटका नामक चित्रित शैलाश्रयों से प्राप्त होता है। मध्य पाषाण काल दोस्तों, इस काल में प्रयुक्त उपकरण बहुत छोटे हुआ करते थे, अतः इन्हें माइक्रोलिथ कहते हैं। जो पूरा पाषाण काल के पत्थर थे वो दोस्तों बेडोल आकार के होते थे, बड़े बड़े औजार होते थे। मध्य पाषाण काल के छोटे उपकरण हुआ करते थे। मध्य प्रदेश के आदमगढ़ एवं राजस्थान के बागौर से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नवपाषाण काल की बात करें तो भारत में यह मानव सभ्यता का व्यवस्थित काल माना जाता है। लगभग दस हजार ईसा पूर्व से चार हजार ईसा पूर्व तक, इस तक, इस काल तक मानव काफी कुछ सीख चुका था, बुद्धिमान हो चुका था। इसी काल में व्यवस्थित कृषि, बस्ती, मृदभांड का निर्माण एवं तांबे का प्रयोग शुरू होता है। इस समय तक मानव को आग का ज्ञान हो चुका था। नवपाषाण कालीन पहला पूरा स्थल दोस्तों ले मेंसूरियर ने टोंस घाटी उत्तर प्रदेश में खोजा था। नियोलिथिक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, नियोलिथिक मतलब नवपाषाण, तो नियोलिथिक का सर्वप्रथम प्रयोग जॉन लुबॉक ने अपनी पुस्तक प्री हिस्टोरिक टाइम्स 1865 में किया था। इस काल के प्रमुख पूरा स्थल दोस्तों मेहरगढ़, जहां पर कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य मिला है, बुर्जहोम जम्मू कश्मीर एवं गुफकराल, ये दोनों जम्मू कश्मीर हैं। इसी काल में चिरांद कहाँ है, बिहार से हड्डी के अवशेष प्राप्त हुए हैं। कोल्डिहवा जो कि इलाहाबाद में है, सात हजार ईसा पूर्व का, इसमें धान की खेती के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, सबसे पुराने। दक्षिण भारत का नागार्जुन कोंडा भी नवपाषाण कालीन स्थल है। हड़प्पा सभ्यता की बात करें, प्रथम नगरी सभ्यता जिसको कहा जाता है, तो हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं या कांस्य सभ्यता कहते हैं इसको। लगभग 2500 से 1500 ईसा पूर्व तक ये काल रहता है। प्रथम नगरी सभ्यता है, इसे कांस्य युगीन एवं आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहते हैं। इसका ज्ञान पुरातत्व से सर जॉन मार्शल के समय हुआ। इस सभ्यता के विभिन्न नामों में सिंधु, हड़प्पा, घग्गर, हाकरा, सरस्वती सभ्यता सर्वाधिक मान्य नाम जो था पुरातात्विक नियम के अनुसार हड़प्पा है। क्यों हड़प्पा है? क्योंकि सबसे पहले जहां की खुदाई की जाती, पुरातात्विक नियम है जहां जो स्थल सबसे पहले खोजा जाए उसी के नाम पर उस सभ्यता का नाम रख दिया जाता है। तो हड़प्पा का सबसे पहले उत्खनन हुआ, इसलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रख दिया गया। प्रथम ज्ञात स्थल हड़प्पा था, खोजकर्ता जिसके दयाराम साहनी थे। सबसे बड़ा स्थल दोस्तों मोहनजोदड़ो 250 हेक्टेयर का जो है, इसके खोजकर्ता राखालदास बनर्जी हैं। ज्ञात 1500 स्थलों में जो हड़प्पा स्थल हैं सर्वाधिक गुजरात प्रांत में है। यहीं से प्रसिद्ध लोथल नामक बंदरगाह मिला है। जॉन मार्शल दोस्तों देखिए ये भी कई बार पूछा गया तो याद रखिएगा, जॉन मार्शल जो काल मानते हैं हड़प्पा सभ्यता का 3250 से 2750 ईसा पूर्व। व्हीलर महोदय 2500 से 1500 ईसा पूर्व, जो कि सबसे ज्यादा मान, सॉरी 2500 से 1500 ईसा पूर्व। रेडियो कार्बन पद्धति जो कि सबसे ज्यादा मान्य मा, आ, माना जाता है काल हड़प्पा सभ्यता का तेईस सौ पचास से 1750 ईसा पूर्व। अर्नेस्ट मैके दो सौ अट्ठाईस सौ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व मानते हैं सिंधु सभ्यता का काल। तो नाम याद रखिएगा, हो सकता है मिलान के लिए भी आए। विशाल स्नानागार, कांस्य की नर्तकी, पशुपति शिव की मूर्ति, सूती कपड़ा, अन्नागार के साक्ष्य, ये सब मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। पीतल का इक्का, गेहूं, जौ, श्रमिक आवास, आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान जिसको कहते हैं, आर थर्टी सेवन नाम है, ये सब हड़प्पा से मिले हैं। कहां से? हड़प्पा। ये सब नाम आप याद रखिएगा। देखिए ये जो लिस्ट दी है इसका हमने आपको बता दिया है कैसे आपको याद रखना है। इसको कैसे याद रखना है हमने आपको बताया हुआ है, वो आप कोड देख लीजिएगा, सब आपको याद हो जाएगा। ठीक है, कौन किस नदी के किनारे स्थित है और किसने किसकी खोज की। ठीक है, बंदरगाह <clears throat> और फारस की मुहर, धान, बाजरा, युग्म समाधि, ये सभी लोथल से प्राप्त हुए हैं। घोड़े की अस्थियां सुरकोटदा से, किंतु घोड़े की मिट्टी की मूर्ति जो है लोथल से प्राप्त हुई, याद रखिएगा। घोड़ों की अस्थियां सुरकोटदा से, किंतु लेकिन ये सभी दोस्तों घोड़ों की घोड़े की अस्थियां जो हैं तथाकथित हैं, ठीक है ना, पता नहीं चल पाया है। और घोड़े की जो है मृण मूर्ति, मिट्टी की मूर्ति लोथल से प्राप्त हुई है। जूते हुए खेत का साक्ष्य, हवन कुंड, अलंकित ईंटें, ये सभी काली बंगा से प्राप्त हुए हैं। बनवाली जो कि हरियाणा में स्थित है, यहाँ पे जौ एवं हल के साक्ष्य और तांबे के बाण मिले हैं। रोचक है कि ऊंट, सिंह, मंदिर, लोहा तथा मुद्रा संबंधित साक्ष्य इस सभ्यता में नहीं मिले हैं। क्या क्या? ऊंट, सिंह, मंदिर, लोहा तथा मुद्रा संबंधित साक्ष्य सभ्यता में नहीं मिले हैं। इसके अलावा गाय के भी साक्ष्य नहीं मिले दोस्तों, लेकिन कुबड़ दाल चूंकि बैल है तो बैल है तो गाय तो रही होगी, इससे पता चलता है कि गाय थी। समकालीन सभ्यताओं में हड़प्पा भौतिकवादी एवं सांस्कृतिक तत्वों की दृष्टि से श्रेष्ठ थी। जो समकालीन सभ्यताएं थी उस समय की, वो उसमें सबसे श्रेष्ठ हड़प्पा थी। लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैली सभ्यता का उत्तरी छोर मांडा, जो सबसे उत्तरी छोर है मांडा, जम्मू कश्मीर में स्थित है। सबसे पश्चिमी क्षेत्र सुतका गंडोर, सबसे दक्षिणी क्षेत्र दैमाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। सबसे पूर्वी क्षेत्र आलमगीरपुर जो कि मेरठ उत्तर प्रदेश में स्थित था। इसके में जो प्रजातियां दोस्तों भूमध्य सागरीय, प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, मंगोलाइड, तीन प्रजातियां मिलती हैं मनुष्यों की। सामाजिक स्तर पर देखा जाए तो समानता, समानता वाला समाज था, जिसमें पुरोहित, व्यापारी एवं शिल्पी वर्ग मौजूद था। धर्म की बात करें तो मातृ देवी की पूजा की जाती थी, शिव की पूजा होती थी, जिसको पाशुपति नाम दिया जाता था। प्रकृति, पीपल, नाग उपासना, इन सभी के साक्ष्य प्राप्त होते हैं। ऑक्सफोर्ड सर्कस या जाल पद्धति का प्रयोग नगर निर्माण में होता था। जाल पद्धति या ग्रिड पद्धति जिसको कहते हैं, सड़कें रहती थी, ये समकोण में कटी रहती थी, इस तरह से पाया जाता था। भ्रष्ट मोम पद्धति या लॉस्ट वैक्स मूर्तियों के निर्माण में प्रयुक्त होता था, ठीक है। इसमें क्या करते थे, सबसे पहले मिट्टी की कोई वो होती, मिट्टी का सांचा होता था, उसके अंदर मोम भरते थे, ठीक है, फिर धातु का लेप लगा देते थे, बाद में इस मोम को पिघला देते थे तो यह मूर्ति के रूप में आ जाता था। तो भ्रष्ट मोम, लॉस्ट वैक्स मूर्तियों के निर्माण में प्रयुक्त होता था। स्वास्तिक चिन्ह के साक्ष्य मिले हैं। इस सभ्यता में मनके बनाने का कारखाना लोथल एवं चन्हुदड़ो था। चलो मन याद रखिएगा, चलो मन, चन्हुदड़ो लोथल में मनके बनाने का कारखाना, चलो मन। सर जॉन मार्शल मैके एवं एस आर राव यह मानते हैं कि इसका पतन मुख्यतः नदियों के बाढ़ से हुआ। मार्टिन मा, जो व्हीलर महोदय हैं वो विदेशी हमले को सिंधु सभ्यता के पतन का कारण मानते हैं। ऑरेन स्टाइन ने जलवायु परिवर्तन को सभ्यता के विनाश कारण माना है। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में हड़प्पा सभ्यता के लिए मेलुहा शब्द का प्रयोग कपास उत्पादन के अर्थ में किया गया है। हड़प्पा सभ्यता की मुहरें सेलखेड़ी की बनी होती थी, जिन पर अंकित चित्रों के आधार पर इसके बारे में ज्ञान होता है। इस सभ्यता में विभिन्न प्रजातियों के साक्ष्य मिले हैं, जिसके आधार पर राखाल दास मुखर्जी ने इसका निर्माता द्रविड़ को तथा डॉक्टर लक्ष्मण स्वरूप ने आर्यों को माना है। बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। इस सभ्यता की लिपि को पढ़ने का सर्वप्रथम असफल प्रयास एल ए वेडल ने किया था। असफल प्रयास। दाएं से बाएं लिखी जाने वाली इसकी लिपि को भाव चित्रात्मक बॉस्ट्रोफेदन भी कहा जाता है। इस सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल हरियाणा के राखी गढ़ी में होने का दावा किया गया है। राज्य हरियाणा सरकार जो है तो राखी गढ़ी को मान के चलिएगा, इस सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल। दिलमुन फारस की खाड़ी में स्थित बंदरगाह, जिससे होकर हड़प्पा सभ्यता का व्यापार मेसोपोटामिया एवं सुमेरिया क्षेत्रों को होकर जाता था, तो दिलमुन नाम था, ठीक है। मुद्रा का साक्ष्य न मिलने से यह माना जाता है कि व्यापार वस्तु विनिमय पर आधारित था। इस सभ्यता का देखिए तो मुद्रा के साक्ष्य नहीं मिले हैं। इस सभ्यता की सर्वाधिक मोहरें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। इस सभ्यता में अश्व को, घोड़े को मुख्य पशु नहीं माना जाता है, किंतु सूरकोटदा गुजरात से घोड़े की अस्थियां तथा राना गुंडे से घोड़े के दांत के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं।
आए कुछ और बिंदुओं को देखते हैं, हिस्टोरिकल पॉइंट्स को। अंग्रेजी में बीसी आप हर जगह लिखा देखते होंगे, 1920 बीसी, सौ हंड्रेड बीसी, ये क्या है? इसको हिंदी में ईसा पूर्व कहते हैं, बिफोर क्राइस्ट कहते हैं इंग्लिश में, बिफोर क्राइस्ट अर्थात ईसा मसीह के जन्म के पूर्व, तथा एडीए एनो डोमिनी अर्थात ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से। इतिहास के विभिन्न कालखंडों में अलग-अलग वंशों द्वारा अपने राजाभिषेक या यादगार घटना की स्मृति में जो प्रतीक चिन्ह चलाए गए उन्हें संवत कहा जाता है। इसे विक्रम संवत जिसको सत्तावन ईसा पूर्व से माना जाता है। मालवा के विक्रमादित्य द्वारा यह प्रारंभ किया गया। शक संवत दोस्तों अठहत्तर ईस्वी से माना जाता है। कनिष्क जो कुषाण वंशी महान शासक था उसके द्वारा प्रारंभ हुआ। इसको राष्ट्रीय संवत का दर्जा प्रदान किया गया है। राष्ट्रीय संवत अठहत्तर ईस्वी शक संवत को, ठीक है। कलचुरी संवत दोस्तों 248 ईस्वी अभीर वंश के शासकों द्वारा। गुप्त संवत याद रखिएगा 319 ईस्वी में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा शुरू किया गया। हर्ष संवत 606 ईस्वी में हर्ष द्वारा राजाभिषेक पर उसने प्रारंभ किया। हिजरी संवत 622 ईस्वी पैगंबर मोहम्मद साहब द्वारा मक्का से मदीना जाने की घटना की स्मृति में प्रारंभ किया गया। इलाही संवत दोस्तों पंद्रह ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर द्वारा दीन इलाही के प्रारंभ की याद में स्मृति में। ये सभी डेट आपको याद रखना है, पूछता है एग्जाम में। इतिहास की तिथियों को ज्ञात करने हेतु ईसा पूर्व की तिथि को ईस्वी में जोड़ दिया जाता है। जैसे गौतम बुद्ध के पाँच ईसा पूर्व जन्म को वर्तमान में अभी तो 2016 नहीं 2019 हो गया है, तो समय ज्ञात करने हैं तो यह जोड़ दिया है 2019 को पाँच में जोड़ दिया है तो कितना आएगा 2500, कितना आएगा दोस्तों बयासी आएगा। तो अर्थात 2019 में बुद्ध के जन्म हुए 2582 वर्ष हो गए। इसी प्रकार <clears throat> ईस्वी में किसी घटना को वर्तमान ईस्वी तिथि में घटाया जाता है। जैसे 78 ईस्वी शक संवत को 2016 से घटा देने पर 1938 प्राप्त होगा, अर्थात 1938 वर्ष हो गए 2016 में 1938 वर्ष हो गए शक संवत के, ठीक है ना। आधुनिक कैलेंडर के विकास में ग्रीक रोमन सभ्यता का महत्वपूर्ण योगदान है। इसे ग्रेगोरियन कैलेंडर भी कहते हैं। आधुनिक कैलेंडर के जुलाई एवं अगस्त माह का नाम प्रसिद्ध रोमन सम्राट जूल, याद रखिएगा, जूलियस सीजर के नाम पे जुलाई और अगस्टस के नाम पे अगस्त माह रखा गया है, रोमन सम्राट थे, ठीक है। तो ग्रेगोरियन कैलेंडर ही भारत का जो आधिकारिक कैलेंडर है इसको माना जाता है।
वैदिक काल में आते हैं। वैदिक काल को लौह युग, क्योंकि लोहे का आविष्कार हुआ था, और आर्यों की गतिविधियों का युग कहा जाता है। वैदिक काल का जो समय हमने पहले ही बताया आपको, 1500 से 600 ईसा पूर्व माना जाता है, जिसको दो कालखंडों में बांटते हैं, 1500 से 1000 ये ऋग्वैदिक काल, और 1000 से 600 ईसा पूर्व तक उत्तर वैदिक काल। सिंधु सभ्यता के ठीक बाद आर्यों की गतिविधियों का इतिहास प्रारंभ होता है। इसे ऐतिहासिक काल का प्रारंभ माना जाता है। ऐतिहासिक काल का प्रारंभ इसलिए माना जाता है क्योंकि इस समय जो साहित्यिक साक्ष्य थे मिलने शुरू हो गए और उनको पढ़ना पढ़ा जाना भी शुरू हो गया। ठीक, तो इसलिए इसके पुरातात्विक साहित्यिक दोनों साक्ष्य मिलते हैं और साहित्यिक साक्ष्य जो मिलता है वो पढ़ा भी जा सकता है, इसलिए ऐतिहासिक काल का प्रारंभ वैदिक काल से माना जाता है। तथा इस सभ्यता पर वैदिक साहित्य से प्रकाश पड़ता है। यह सभ्यता मुख्यतः ग्रामीण ढांचे, देखिए ये सब बातें आप ध्यान में रखिएगा, ग्रामीण ढांचे में, इसके पहले जो हड़प्पा सभ्यता थी वो नगरीय सभ्यता थी, तो मुख्यतः ग्रामीण ढांचे, पशुपालन एवं कृषि पर आधारित पितृसत्तात्मक एवं कबीले में संगठित आर्य सभ्यता थी। आर्य सिंधु सभ्यता से भिन्न सांस्कृतिक समूह था जिसका शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ। आर्य का शाब्दिक अर्थ क्या है? श्रेष्ठ। आर्य कबीले जो है जन में बटे हुए थे, कबीलों में जिसको जन कहा जाता था बटे हुए थे। ऋग्वेद में चर्चित पांच कबीले जो हैं अनु, दुह, पुरु, यदु एवं तुर्वस, नाम याद रखिएगा। आर्यों के ही भरत कबीले के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा था। आर्यों का साहित्य वैदिक साहित्य कहलाता है, जिसमें प्राचीन जो सबसे प्राचीन साहित्य है ऋग्वेद है। जो सबसे प्राचीन जो वेद है ऋग्वेद है, चार वेदों में। आर्यों का प्रारंभिक क्षेत्र जो था इनके क्रियाविधियों का सप्त सिंधु प्रदेश था, जहां पे सात नदियां बहती हैं, उनको सप्त सिंधु प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। ऋग्वेद में सिंधु सर्वाधिक वर्णित नदी है, सबसे ज्यादा वर्णन सिंधु नदी का है। मैक्स मूलर आर्यों का मूल निवास मध्य एशिया मानते हैं। आर्यों का समाज चार वर्णों में विभाजित तथा पुरुष प्रधान समाज था। वैदिक काल को ऋग्वैदिक एवं उत्तर वैदिक काल में बांटा गया है, हमने आपको ऐसा बताया। <clears throat> ये कुछ पॉइंट्स हैं। ऐतिहासिक नाम जो भारत का है, भारत, इंडिया, हिंदुस्तान, भरत कबीले के नाम पर भारत नाम पड़ा। इंडस, सिंधु को ग्रीक भाषा में इंडस कहा गया, जो विदेशी आए, और उसी के नाम पे ये इंडिया बना। भारत द्वारा सिंधु हेतु हिंदू शब्द का प्रयोग किया गया, किसके द्वारा? फारस द्वारा। सिंधु हेतु हिंदू शब्द का प्रयोग फारस द्वारा किया गया। विष्णु पुराण में भारतवर्ष नाम का प्रयोग हुआ है, तो भारतवर्ष का नाम का प्रयोग किसमें हुआ है? विष्णु पुराण में। चीनी लेखक भारत हेतु इंट्रू शब्द का प्रयोग करते हैं, किस शब्द का? याद रखिएगा, चीनी शब्द, चीनी लेखक भारत हेतु इंट्रू या इंट्र शब्द का प्रयोग करते हैं।
ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य देवता इंद्र थे। ये इनको युद्ध या वर्षा का देवता भी कहा जाता है। ऋग्वैदिक काल में गाय विनिमय, प्रतिष्ठा एवं युद्ध का प्रतीक थी। उत्तर वैदिक काल में कृषि का महत्व स्थापित हुआ। आर्यों का प्रिय पशु अश्व था। कौन था? सबसे प्रिय पशु अश्व। वेदों को त्रयी, जिसमें अथर्ववेद शामिल नहीं है, एवं श्रुति भी कहते हैं। देखिए, त्रयी में अर्थात तीन, तो तीन वेद शामिल हैं उसमें त्रयी में, याद रखिएगा, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। लेकिन अथर्ववेद त्रयी में नहीं गिना जाता है, वेदों में गिना जाता है, त्रयी में नहीं गिना जाता है। एवं इनको श्रुति भी कहते हैं क्योंकि ये सुनकर लिखे, सुनकर ये प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना, इनको सुनकर प्राप्त किया गया है देवताओं द्वारा, ठीक। एक दूसरे से हमने देवताओं से लिया, देवताओं से मुझे मिला, तो मैंने किसी को दिया, फिर उसने किसी और को यह ज्ञान दिया, तो इस तरह से फैला, इसलिए इसको श्रुति भी कहते हैं। अथर्ववेद को चिकित्सा ग्रंथ एवं ब्रह्मवेद कहते हैं। अथर्ववेद को चिकित्सा ग्रंथ या एवं ब्रह्मवेद भी कहते हैं। यजुर्वेद एक ऐसा वेद है जो गद्य एवं पद्य दोनों में। यजुर्वेद के बारे में विस्तार से मैंने एक उसमें पीडीएफ में आपको दिया हुआ है, वो आप जरूर देख लीजिएगा। यजुर्वेद बहुत महत्वपूर्ण है। कृष्ण यजुर्वेद क्या होता है, शुक्ल यजुर्वेद क्या होता है, क्या क्या है उसमें। ऋग्वेद प्राचीनतम मानव साहित्य है जिसमें दस मंडल और दस सौ अट्ठाईस सूक्तियां हैं। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में विश्वामित्र द्वारा रचित तथा सविता जो को समर्पित है। मूल वैदिक ग्रंथों का क्रम जो है, पहले वेद आए, फिर ब्राह्मण, फिर आरण्यक, फिर उपनिषद, जिनको वेदांत भी कहा जाता है। प्राचीनतम एवं सबसे बड़ा जो महाकाव्य है महाभारत, जिसमें एक लाख श्लोक है। इसका प्रारंभिक नाम जय संहिता था, जब इसमें चौबीस हजार श्लोक थे। चातुर्वर्ण, दास प्रथा, विवाह, पंचायत, राज्य आदि का सर्वप्रथम उल्लेख जो है वो ऋग्वेद में हुआ है। तो चातुर्वर्ण, दास प्रथा, विवाह, पंचायत, राज्य, दसराज्ञ युग अर्थात दस राजाओं का युद्ध, परुष्णी जिसको रावी अब कहा जाता है, तट पर भरत कबीले के राजा सुदास व दस राजाओं के संघ के मध्य हुआ, जिसमें सुदास विजयी रहा था। ठीक, बोगाज कोई अभिलेख दोस्तों एक से चार सौ ईसा पूर्व, सॉरी चौदह सौ ईसा पूर्व में मध्य एशिया से प्राप्त हुआ था। तो बोगाज कोई अभिलेख चौदह सौ ईसा पूर्व इसका काल है इस अभिलेख का, और ये कहाँ से प्राप्त हुआ है? मध्य एशिया से, जिसमें इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य आदि देवताओं की चर्चा है जो वैदिक देवताओं से मेल खाते हैं। वेदों की लिपि जो है ब्राह्मी तथा भाषा संस्कृत है। 600 ईस्वी पूर्व में छह सौ ईसा पूर्व तक आर्यों की गतिविधियों का केंद्र सिंधु के भौगोलिक क्षेत्र से हटकर गंगा घाटी अर्थात उत्तर प्रदेश और बिहार तक फैलता जा रहा था। लोहे एवं अग्नि के वैदिकोत्तर काल में कई घटनाओं एवं विचारों ने भारत के प्रयोग, साम्राज्यवादी युद्ध, कृषि एवं व्यापार के बढ़ते महत्व ने विशाल गंगा घाटी पर आर्यों को आधिपत्य हेतु प्रेरित किया। जब इंसान की इच्छाएँ बढ़ती जाती हैं धीरे धीरे उसने नए नए आविष्कार किए, लोहे का आविष्कार किया नए नए हथियार बनने लगे, ठीक। आर्यों की जनसंख्या बढ़ी, उनकी जरूरतें बढ़ी, तो वो आगे भी फैलते गए। तो साम्राज्यवादी विचारधारा इससे जन्म ली उनके अंदर। वैदिकोत्तर काल में कई घटनाओं एवं विचारों ने भारत के इतिहास एवं भूगोल दोनों को बदलने में योगदान दिया। बड़े राज्यों का निर्माण, नगरीकरण, सिक्कों का प्रारंभ, व्यापार एवं उद्योगों की स्थापना, विदेशी हमले, बौद्धिक क्रांति या धार्मिक आंदोलन ऐसे ही तत्व हैं जिन जिनसे नए भारत का निर्माण हुआ। वैदिक काल पर प्रकाश डालने के अन्य स्रोतों में स्मृति साहित्य एवं पुराणों का भी महत्व है। वैदिक साहित्य में पुराणों जिनकी संख्या अठारह है उसका ऐतिहासिक महत्व है। इनका संकलन लोमहर्ष व उग्रश्रवा को माना जाता है। स्मृति साहित्य में मनुस्मृति का विशेष महत्व है। इसका अंग्रेजी अनुवाद अ कोड ऑफ जेट ला है। अब यहाँ थोड़ा देख लेते हैं वेदों के बारे में। वेद जो है दोस्तों, ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है जो चिकित्सा संबंधित है, जिसके पुरोहित, ऋग्वेद के पुरोहित क्या कहे जाते हैं? होत्री कहे जाते हैं। सामवेद का उपवेद गंधर्ववेद है जो संगीत कला के लिए है, जमदाता माना जाता है सामवेद को। जो पुरोहित इनके हैं उद्गाता है, उद्गाता कहलाते हैं। जो यजुर्वेद है दोस्तों, यह धनुर्वेद इसका उपवेद है जो युद्ध कला संबंधित है, और अध्वर्यु जो है पुरोहित माने जाते हैं यजुर्वेद के। अथर्ववेद दोस्तों शिल्पवेद इसका उपवेद है, निर्माण कला संबंधित है, इसके पुरोहित ब्रह्मा जी माने जाते हैं। ये जो मंडल है दोस्तों, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां और नौवां, इनकी रचना किसने की थी इन मंडल्स की? जैसे द्वितीय की गृत्सद ने की थी, तृतीय की विश्वामित्र ने, चौथे की वामदेव ने, पांचवें की अत्रि ने, छठे की भारद्वाज ने, सातवें की वशिष्ठ ने, आठवें की कण्व ऋषि व अंगिरस ने अंगिरस ने और नौवें की पवमान अंगिरा ने। प्रथम द्वितीय मंडल क्षेपक माना जाता है, ये याद रखिएगा। वेद हैं, ब्राह्मण है, उनके अरण्यक है, उपनिषद बहुत महत्वपूर्ण है, हर बार पूछा जाता है। तो ऋग्वेद का ब्राह्मण दोस्तों ऐतरेय कौशिक की, अरण्यक ऋग्वेद का ऐतरेय कौशिक की, उपनिषद भी ऐतरेय और कौशिक की। यजुर्वेद के तैत्तिरीय और शतपथ ब्राह्मण, अरण्यक जो है यजुर्वेद के तैत्तिरीय, बृहदारण्यक और शतपथ ब्राह्मण।
और उपनिषद जो है तैत्तिरीय, कंठ, श्वेताश्वर, ईश या ईशोपनिषद और विदार बृहदारण्यक उपनिषद या यजुर्वेद के उपनिषद हैं। सामवेद का जो ब्राह्मण है दोस्तों पंचविश, इसे तांड ब्राह्मण भी कहा जाता है। अरण्यक जो सामवेद के हैं जैमिनी और छांदोग्य, और उपनिषद जो है छांदोग्य उपनिषद और केन उपनिषद ये सामवेद के हैं। अथर्ववेद का जो ब्राह्मण है गोपथ ब्राह्मण, इसका कोई आरण्यक ग्रंथ नहीं है, याद रखिएगा अथर्ववेद का कोई आरण्यक ग्रंथ नहीं है। और उपनिषद जो है प्रश्न, मुंडक और मांडूक्य उपनिषद ये अथर्ववेद के उपनिषद हैं। इसके अलावा आर्यों के मूल निवास से जो जुड़े मत हैं, प्रोफेसर मैक्स मूलर ने मध्य एशिया को आर्यों का मूल निवास स्थान माना है। बाल गंगाधर तिलक ने उत्तरी ध्रुव को इनका निवास स्थान माना है। डॉक्टर अविनाश चंद ने सप्त सैंधव क्षेत्र को माना है। गंगानाथ झा ने ब्रह्मर्षि देश को, नेहरिंग एवं जी चाइल्ड ने दक्षिणी रूस को, दयानंद सरस्वती ने तिब्बत को, एल डी कल्ल ने कश्मीर को। तो ये सब महत्वपूर्ण है। हड़प्पा एवं वैदिक सभ्यता के मध्य तुलनात्मक अध्ययन करें तो हड़प्पा सभ्यता जहां 2500 से 1500 ईसा पूर्व, वहीं वैदिक सभ्यता का काल 1500 से 600 ईसा पूर्व माना जाता है। यह पूर्णतः नगरीय एवं कांस्य प्रधान सभ्यता थी जो हड़प्पा सभ्यता थी। वहीं वैदिक सभ्यता पूर्णतः ग्रामीण एवं लौह प्रधान सभ्यता थी, लोहे का प्रयोग किया जाता था। मातृसत्तात्मक एवं मूर्त पूजक समाज था। यहाँ पर पितृसत्तात्मक एवं गैर मूर्ति पूजक समाज था। याद रखिएगा वैदिक सभ्यता में मूर्ति पूजा नहीं होती थी। इसका ज्ञान हड़प्पा सभ्यता का ज्ञान पुरातात्विक खोजों से हुआ है। वहीं वैदिक सभ्यता का ज्ञान साहित्य से हुआ है। प्रकृति, शिव, मातृ देवी की पूजा मुख्यतः की जाती थी हड़प्पा सभ्यता में। वहीं वैदिक सभ्यता में तमाम देवताओं की पूजा की जाने लगी। इंद्र, वरुण, अग्नि, विष्णु, रुद्र आदि की पूजा, बहुत सारे देवता इसमें आ गए। वहीं लिपि जो भाव चित्रात्मक लिपि की लिपि का प्रयोग किया जाता था, दाएं से बाएं लेखन किया जाता था। वैदिक काल में लिपि ब्राह्मी थी, भाषा संस्कृत थी और ग्रंथ वेद थे। अश्व इस सभ्यता का प्रमुख पशु अश्व पशु नहीं था। जो घोड़ा था उसके बहुत कम या तथाकथित साक्ष्य ही मिले हड़प्पा सभ्यता में। वहीं अश्व एवं गाय का सर्वाधिक महत्व रहा है वैदिक सभ्यता में। वर्ण जात प्रथा का कोई साक्ष्य हड़प्पा सभ्यता में प्राप्त नहीं होता है। वहीं वर्ण व्यवस्था के साक्ष्य ऋग्वेद से प्राप्त होते हैं। चतुष्वर्ण का सबसे पहले जो उल्लेख किया गया है ऋग्वेद में ही किया गया है। उत्तर वैदिक काल में जो वैदिक रचनाएं हुई उसमें उसका वर्णन मिला।
हड़प्पा सभ्यता की मुख्य फसल कपास, गेहूं, जौ और चावल थे, जबकि यहाँ मुख्य फसल जौ, गेहूं जिसको गोधूम कहा जाता था और चावल। सिंधु सभ्यता का जो समाज था समतावादी था। वहीं वैदिक समाज में भेदभाव के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, चाहे वो जातिगत हो, वर्ग के आधार पर हो या फिर जो लिंग आधार पर भेदभाव है, वो सब साक्ष्य प्राप्त होते हैं, खासकर उत्तर वैदिक समाज में। हड़प्पा आद्य ऐतिहासिक सभ्यता है, वहीं वैदिक काल को ऐतिहासिक सभ्यता माना जाता है। ऐतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और प्राग ऐतिहासिक में अंतर हमने आपको बताया। वैदिक शब्दावली एवं तथ्य, निष्क एवं सतमान मुद्रा व स्वर्ण हेतु प्रयोग किए जाते थे। निष्क और सतमान ये मुद्रा और स्वर्ण के आभूषण थे, उनसे संबंधित थे। दुहिता पुत्री के लिए, दुहिता पुत्री के लिए प्रयोग किया जाता था। रत्निन जो शब्द है राजकीय पदाधिकारियों के लिए। गविष्टु ये युद्ध हेतु प्रयुक्त होता था। शैलूष ये कलाकार के अर्थ में प्रयोग होता था। कुसीद ब्याज के अर्थ में। गोधूम, गेहूं, बल एवं भाग, गोधूम गेहूं के लिए और बल एवं भाग ये कर के रूप में। बल एवं भाग पूछता है क्या थे, ये कर थे। सुजात श्रेष्ठ व्यक्ति के लिए, ईशान समिति के अध्यक्ष के लिए, धन एवं मरुस्थल के लिए, कुल्या नहर के लिए, ब्रीही चावल के लिए, स्पर्श गुप्तचर के लिए पूछा भी गया था, लांगल हल के लिए, उर्वरा जुता हुआ खेत के लिए, अचल कूप के लिए, पर्जन्य बादल बादल के लिए, करीश गोबर की खाद के लिए, पणि व्यापारी वर्ग के लिए, बेकनाट सूदखोर के लिए प्रयोग किया जाता था, सम्राट पूर्व के शासक के लिए, स्वराट पश्चिम के शासक के लिए, विराट उत्तर के शासक के लिए और भोज दक्षिण के शासक के लिए। ये भी महत्वपूर्ण है, मिलान करने के लिए पूछा जा सकता है। पूर्व के शासक के लिए सम्राट, स्वराट के स्वराट जो है पश्चिम के शासक के लिए, विराट उत्तर के शासक के लिए और भोज दक्षिण के शासक के लिए। वहीं राजा मध्य देश के शासक के लिए प्रयोग होता था, राजा भोज कहा जाता था ना। तक्षा ये बढ़ई के लिए प्रयुक्त शब्द था, तक्षा बढ़ई के लिए। पृथ्वी के देवता कौन माने जाते हैं? पृथ्वी, सोम, अग्नि, बृहस्पति एवं नदियां, इनको पृथ्वी के देवता। आकाश के देवता इंद्र, वायु, रुद्र, वात एवं मरुत। वहीं स्वर्ग के देवता, स्वर्ण मत के ये स्वर्ग है, स्वर्ग के देवता सूर्य, सावित्री, विष्णु, द्वौस, मित्र, आदित्य, उषा और अश्विन, ये स्वर्ग के देवता माने जाते थे। चार वर्णों का क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र का सर्वप्रथम परिचय ऋग्वेद के दसवें मंडल, दसवां मंडल लास्ट में जोड़ा गया, तो सबसे पहले जो है ऋग्वेद के दसवें मंडल में मिलता है। चित्तित धूसर मृदभांड पीजीडब्ल्यू उत्तर वैदिक काल में प्रचलित था। याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का उल्लेख बृहदारण्यक उपनिषद में प्राप्त हुआ था। सर्वप्रथम छांदोग्य उपनिषद में कृष्ण का, श्वेताश्वर में शिव का उल्लेख मिलता है। पथि कृत शब्द का प्रयोग अग्नि हेतु, शर्द, वात एवं गण सेना हेतु मिलता है। पुनर्जन्म का सिद्धांत सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। पुनर्जन्म का सिद्धांत सर्वप्रथम शतपथ ब्राह्मण मिलता है। अथर्ववेद में सभा एवं समिति को प्रजावती की दो पुत्रियाँ कहा गया है। कठोपनिषद में यम एवं नचिकेता का संवाद प्राप्त होता है। वरुण को ऋत, न्याय एवं जल का देवता माना गया है। पूषण ऋग्वैदिक काल में पशुओं के देवता, किंतु उत्तर वैदिक काल में शूद्रों के देवता हुए। कौन? पूषण। अथर्ववेद में परीक्षित को मृत्युलोक का देवता बताया गया। ऐतरेय ब्राह्मण में पुत्री को दुखों का कारण तथा शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को अर्धांगिनी, बहुत महत्वपूर्ण है सब। ऋग्वेद में लोपामुद्रा, घोषा, सिकता, अपाला एवं विश्वारा आदि का उल्लेख है। ये महिलाएँ हैं, विदुषी हैं। दास राग युद्ध एवं भरत कबीले की चर्चा ऋग्वेद के सातवें मंडल में है। दासराग युद्ध और भरत कबीले की चर्चा ऋग्वेद के सातवें मंडल में है। भरत कबीले के पुरोहित वशिष्ठ, जबकि दस राजाओं के पुरोहित विश्वामित्र थे। दसराग युद्ध में भरत कबीले के राजा सुदास विजयी हुए तथा इसी कबीले के नाम पर देश का नाम भारत पड़ा। आगे चलकर भरत एवं पुरु कबीला मिलकर कुरु कहलाए। भरत एवं पुरु। श्रीमद् भगवत गीता महाभारत का एक अंश है। यह महाभारत के छठे पर्व भीष्म पर्व से लिया गया है। इसमें 18 अध्याय व 700 श्लोक हैं। इसे उपनिषदों का सार कहा जाता है। ये देखिए प्राचीन ऋग्वेद कालीन नदियाँ हैं। प्राचीन में किस नाम से जाना जाता है, अब किस नाम से जाना जाता है, इसको आप देख लीजिए। ऋग्वेद उल्लेखित शब्द किसका कितनी बार उल्लेख किया गया है, तो पिता शब्द का सबसे ज्यादा बार उल्लेख है, याद रखिएगा 335 बार। फिर जन शब्द का 275, इंद्र का 250 बार, माता का 234 बार, अश्व का 215, सभी देवताओं में इंद्र का देखिए सबसे ज्यादा बार 250 बार है, ठीक। फिर अग्नि का है 200, गौ का अर्थात गाय का 176, विष का 170, सोम देवता का 144 बार, विदथ का 122 बार, विष्णु का 100 बार, गण का 46 बार, समिति का 9 बार, सभा का 8 बार, यमुना का 3 बार, रुद्र का 3 बार, वैश्य, शूद्र, गंगा, राजा, पृथ्वी, इन सबका एक एक बार वर्णन हुआ है। कृषि का 33 बार, वरुण का 30 बार और वर्ण का 23 बार वर्णन हुआ है। मूल साहित्य जो है अब उसके बारे में देख लीजिए। चार वेद हैं जिनको त्रयी एवं श्रुति भी कहते हैं। प्राचीनतम ऋग्वेद है। यजुर्वेद जो है गद्य पद्य दोनों में है। गा सकने वाली जो ऋचाएँ ऋचाएँ हैं वो सामवेद, सामवेद में पूरे गा सकने वाले श्लोकों का उसमें रचना की गई है। ब्राह्मण जो है इसमें वेदों की गद्य में व्याख्या की है, तो ब्राह्मण गद्य में पाए जाते हैं। आरण्यक का जो शाब्दिक अर्थ है जंगल है। इन ग्रंथों में चिंतन एवं रहस्यवाद प्राप्त होता है। जो उपनिषद है उनकी संख्या 108 है, इन्हें वेदांत भी कहते हैं। इसमें जीवन एवं जगत की तार्किक व्याख्या प्राप्त होती है। मूल रूप से उपनिषदों की संख्या 13 मानी गई है। सबसे ज्यादा, सबसे सॉरी बाद में मूल रूप से जो उपनिषद थे 13, बाद में उनके संख्या में विस्तार हुआ और 108 पूरी संख्या मानी जाती है। सबसे बड़ा बृहदारण्यक उपनिषद है। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ है गुरु के समीप बैठना। सामान्य साहित्यों में महाकाव्य रामायण एवं महाभारत सबसे बड़ा महाकाव्य एक लाख श्लोक महाभारत में है, सबसे बड़ा महाकाव्य है। इसके रचनाकार महर्षि वेदव्यास हैं। महाभारत का प्रारंभिक नाम जय संहिता था, जिसमें अट्ठारह भी मैंने गलती से बता दिया दोस्तों, अट्ठासी सौ श्लोक थे जय संहिता में, ठीक है ना। और रामायण में दोस्तों चौबीस हजार श्लोक हैं। तो जय संहिता को पहले महाभारत को जय संहिता कहा जाता था, जिसमें अट्ठासी सौ श्लोक थे। अब बढ़कर जब एक लाख हो गया तो महाभारत कहा जाने लगा। रामायण में चौबीस हजार श्लोक हैं, जिसके रचनाकार वाल्मीकि हैं। खंड दर्शन में जो है जेके छह दर्शन है, जिसमें सांख्य के कपिल, योग के पतंजलि, न्याय के गौतम, पूर्व मीमांसा के जैमिनी, उत्तर मीमांसा के बादरायण, ये सभी इसके रचयिता माने जाते हैं। छह वेदांग जो हैं, शिक्षा, कल्प, निरुक्त, छंद, व्याकरण और ज्योतिष। अठारह पुराण हैं, इनका विकास 300 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी के बीच हुआ। ऐतिहासिक सूचना की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। अन्य प्रणालियां की बात की जाए तो चार वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र की का वर्णन मिलता है। चार आश्रम, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास आश्रम का। चार पुरुषार्थ मिलते हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। सोलह संस्कारों का वर्णन है, क्रमशः गर्भाधान, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जात कर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ा कर्म, कर्णवेधन, विद्यारंभ, उपनयन संस्कार, वेदारंभ, वेदरांभ, केशांत या गोदान, समावर्तन, विवाह, अंत्येष्टि और आठ विवाह का जो जिसमें ब्रह्म, दैव, आर्ष, प्रजापत्य, असुर, गंधर्व, राक्षस, पैशाच विवाह। विवाह का प्राचीनतम उल्लेख ऋग्वेद में प्राप्त होता है। धार्मिक आंदोलनों एवं सोलह महाजनपदों का काल, उसमें हम आते हैं, जिसको द्वितीय नगरी क्रांति भी कहा जाता है। हड़प्पा जो पहली थी और इसको द्वितीय नगरी क्रांति इसलिए कहा जाता है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में गंगा घाटी गंगा घाटी में आर्यों के प्रसार के साथ कुछ बौद्धिक एवं धार्मिक, जिनमें नास्तिक प्रमुख समूह भी थे जो वेदों को नहीं मानते थे, ईश्वर को नहीं मानते थे, जिनमें जैन, बुद्ध, चार्वाक ये सब प्रमुख थे, इनका उदय हुआ। इन समूह में सर्वाधिक प्रभावशाली जैन एवं बौद्ध थे। इसी काल में साम्राज्यवाद, द्वितीय नगरीकरण, कृषि एवं व्यापार, मुद्रा प्रणाली आदि का प्रसार हो रहा था। इस समय के सुधारकों ने सामाजिक आर्थिक जीवन में होने वाले परिवर्तनों के आधार पर समकालीन जनजीवन को सरल, व्यवहारिक एवं समानता पर आधारित धार्मिक प्रणाली का विकल्प पेश किया, जिसके सच्चे प्रतिनिधि महात्मा बुद्ध सिद्ध हुए।
इस काल में कुछ अन्य संप्रदाय भी सक्रिय थे, जैसे आजीवक, मक्खल पुत्र। आजीवक संप्रदाय का किसने किया था? मक्खली पुत्र गोशाल ने। चारवाक संप्रदाय का चारवाक ने। घोर अक्रियावादी पूर्ण कश्यप ने। संदेहवादी संजय वेलपुट्ट पुत्तु ने। आगे चलकर कृष्ण के विचारों पर आधारित भागवत धर्म अस्तित्व में आया। प्राचीनता की दृष्टि से हड़प्पा के से प्राप्त शिव की मूर्ति के आधार पर शैव धर्म को प्राचीनतम माना जाता है। जैन धर्म की बात करें तो यहां पर दिया हुआ है आजीवक के मक्खल पुत्र गोशाल, संदेहवादी संजय वेठिल पुत्र, लोकायत मत के चारवाक व बृहस्पति, घोर अक्रियावादी पूर्ण कश्यप, उच्छेदवादी अजित केस कंबल। जैन मत के 24 तीर्थंकरों में ऋषभदेव जो प्रथम माने जाते हैं, निर्ग्रंथ संप्रदाय के प्रथम और अंतिम महावीर थे, निर्ग्रंथ संप्रदाय। जैन धर्म की बात करें तो जैन का शाब्दिक अर्थ है दोस्तों जितेंद्रिय, जिसको इंद्रियों पे विजय प्राप्त हो गई हो। जैन धर्म में 24 तीर्थंकर, तीर्थंकर किसे कहा जाता है? ज्ञानी पुरुष एवं केवलिन, तथा सभी तीर्थंकर क्षत्रिय एवं पुरुष हुए थे, क्षत्रिय हुए और पुरुष हुए थे, कोई भी तीर्थंकर स्त्री नहीं था। कुछ विद्वान मल्लीनाथ को याद रखिएगा, मल्लीनाथ को स्त्री तीर्थंकर माने जाते हैं। तो पूछा जा सकता है कि कौन से तीर्थंक जैन तीर्थंकर को स्त्री कहा जाता है, स्त्री थी वो मल्लीनाथ, ठीक है ना। प्रथम तीर्थंकर ऋषभ को, ऋषभदेव को संस्थापक, 24वें तीर्थंकर महावीर स्वामी को, जिनको, जिनका मूल नाम वर्धमान था, उनको जैन धर्म का प्रवर्तक माना जाता है। वेद का खंडन करने के कारण जैन नास्तिक है, ये वेदों का खंडन करता है, ईश्वर की उपस्थिति को नहीं मानता है। बुद्ध की तरह जैन ईश्वर का खंडन करते हैं, किंतु वैदिक धर्म की तरह वर्ण व्यवस्था का ये भी जैन धर्म समर्थन करता है, ठीक। जैन धर्म में क्षत्रिय वर्ग को सर्वोच्च माना गया है। जैन धर्म अनेकांतवाद, स्यादवाद, अनेकात्मवाद में विश्वास करता है। देखिए जैन धर्म में क्षत्रिय वर्ग को सर्वोच्च माना गया है। जैन धर्म में पंच महाव्रत, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, ये मुख्य शिक्षा है। सत्य अहिंसा के बारे में आप जानते हैं। अस्तेय क्या होता है? चोरी न करना। अपरिग्रह क्या होता है? जरूरत से ज्यादा धन संचय न करना। ब्रह्मचर्य का अर्थ आप जानते ही हैं। ये सभी मुख्य शिक्षा है। जैन धर्म में त्रिरत्न है, सम्यक दर्शन, ज्ञान और चरित्र। जैन धर्म अर्थात सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र। जैन धर्म को लोकप्रिय बनाने का श्रेय महावीर स्वामी को जाता जाता है, इसीलिए इनको प्रवर्तक कहा जाता है। इनका जन्म पांच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में वैशाली के निकट कुंड ग्राम में ज्ञातिक क्षत्रिय कुल में राजा सिद्धार्थ के यहाँ हुआ। इनकी माता त्रिशला थी, बड़े भाई का नाम नंदीवर्धन था। बयालीस वर्ष की आयु में रिजपालिका नदी के तट पर जाम्ब्रिक गांव के निकट इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। किस? रिजुपालिका नदी के तट पर। ये याद रखिएगा, तीस वर्ष की उम्र में इन्होंने अपना घर छोड़ा था। इनके जो भाई थे नंदवर्धन, उनकी आज्ञा लेकर के इनके माता पिता की मृत्यु हो गई थी। इसके बाद ऐसा इन्होंने किया <coughs> और कुल बारह वर्ष तक तपस्या इन्होंने की।
<coughs> सॉरी दोस्तों, तो 12 वर्ष तक सभ्य इन्होंने तपस्या की। 42 वर्ष की आयु में इनको कैवल्य या ज्ञान की प्राप्ति हुई। प्रथम उपदेश इन्होंने राजगृह में दिया, याद रखिएगा। सारनाथ में बौद्ध गौतम बुद्ध ने दिया था, इन्होंने राजगृह में प्रथम उपदेश दिया था। जैन धर्म में शामिल प्रथम महिला जो थी चंदना थी। मृत्यु राजगृह के निकट पावापुरी में हुई थी। इनका उपदेश प्राकृत भाषा में था। संप्रदाय दिगंबर एवं श्वेतांबर संप्रदाय। दिगंबर जो होते हैं वो कपड़े नहीं पहनते, नग्न रहते हैं, जबकि श्वेतांबर जो होते हैं श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। ग्रंथ जो है इनके पूर्व अंग एवं उपांग, याद रखिएगा। ग्रंथ पूर्व अंग और उपांग। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ को सम्मेद शिखर पर ज्ञान प्राप्त हुआ था। जैन धर्म की प्रथम सभा सम्मेद शिखर में वहां मंदिर भी है, याद रखिएगा। जैन धर्म का प्रथम सभा चमुद, समुद, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में लगभग 300 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में हुई थी। यह सभा स्थूलभद्र एवं संभूत विजय नामक स्थविरों के नेतृत्व में आयोजित हुई थी। द्वितीय जैन सभा गुजरात के बल्लभी नामक स्थान पर 513 ईस्वी में हुई थी। तो पहली कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में, और दूसरी वल्लभी में। ओके, इस सभा की अध्यक्षता देवधर्मणी क्षमा श्रवण ने की थी। इसमें धर्म ग्रंथों का संकलन कर उन्हें लिपिबद्ध किया गया था। तो पूछेगा कब लिपिबद्ध किया था? तो दूसरे 513 ईस्वी में। ठीक है, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। जैन तीर्थंकर ऋषभ देव एवं अरिष्टनेमि का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। इन दोनों का, ऋषभ देव का, अरिष्टनेम का। अरिष्टनेम को कृष्ण के रिश्तेदार के रूप में भी माना जाता है। विष्णु पुराण तथा भागवत पुराण में ऋषभ देव का उल्लेख नारायण के रूप में हुआ है। श्वेतांबर परंपरा के अनुसार महावीर पहले ब्राह्मणी देवनंदा के गर्भ में आए थे, किंतु बाद में उनका गर्भ त्रिशला के गर्भ में स्थानांतरित कर दिया था। देखिए कितनी महत्वपूर्ण बात है। जैन धर्म में तिरसठ शलाका पुरुषों की मान्यता है। जैन धर्म के अन्य नाम कुरुचक, यापनी एवं श्वेतपट नाम से भी जाना जाता है। संलेखना शब्द उपवास द्वारा प्राण त्याग के अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद सुधर्मन, आर्य सुधर्मन संघ के प्रथम अध्यक्ष बने थे। इस धर्म का सामाजिक योगदान जो था दोस्तों, विविध विरोधी मंतों में सामंजस्य स्थापित करना, अना अनेकांतवाद के द्वारा। तो पूछेगा अनेकांतवाद किससे संबंधित है? जैन धर्म से। महामस्तिका समारोह या महामस्तिकाभिषेक समारोह प्रत्येक बारह वर्ष बाद होने वाला जैन समारोह है। महामस्तिकाभिषेक कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में स्थित सबसे ऊंची जैन मूर्ति गोमतेश्वर की है, वहीं पर यह समारोह स्थापित होता है।
और इसे मौर्य, गंग, कदम्ब, चालुक्य, राष्ट्रकूट आदि वंशों ने संरक्षण दिया। तो जैन धर्म के जो संरक्षक थे कौन कौन थे? मौर्य वंश, गंग वंश, कदम्ब, चालुक्य, राष्ट्रकूट आदि वंश। बौद्ध धर्म में आए छठी शताब्दी ईसा पूर्व में समानता एवं कर्म की श्रेष्ठता को मूल आधार मानकर सरल पाली भाषा में अपने विचारों से जनजीवन को प्रभावित करने वाले गौतम बुद्ध का मुख्य उद्देश्य बहुजन हिताय बहुजन सुखाय था। वैदिक विशेषाधिकारों एवं कर्मकांडों का खंडन करके ऐसी जीवन पद्धति का प्रचार इन्होंने किया जिसमें भेद का कोई स्थान नहीं था, इसमें भेदभाव का स्थान नहीं था। जिन आध्यात्मिक प्रश्नों की खोज में अनेक संप्रदायों के बीच स्पर्धा बढ़ती जा रही थी, ऐसे प्रश्नों को पूर्णतः अनावश्यक बताकर लौकिक जीवन की श्रेष्ठता पर बुद्ध ने जोर दिया। बौद्ध धर्म ने अपनी शिक्षाओं से भारत एवं विश्व को प्रभावित किया। अपने मध्यम मार्ग एवं तृष्णा रहित कर्म पर जोर देने के कारण यह एक व्यवहारिक तथा जाति प्रथा के खंडन से सभी वर्गों में लोकप्रिय हुआ। ईश्वर, आत्मा, कर्मकांड, विशेषाधिकार आदि सभी का खंडन बुद्ध ने किया। महात्मा बुद्ध द्वारा दिए गए, देखे गए चार दृश्य जिन, जिसके बाद वे संन्यासी हो गए, क्रमशः क्रम याद रखिएगा, वृद्ध व्यक्ति सबसे पहले, फिर एक रोगग्रस्त व्यक्ति, फिर एक मृतक और फिर एक प्रसन्न संन्यासी को देखा। तो इनमें, इनके अंदर तभी सन्यास की भावना जगी। बौद्ध धर्म में शामिल पहली महिला महाप्रजापति गौतमी थी। बौद्ध धर्म में कर्म एवं ये कौन थी महाप्रजापति गौतमी? <clears throat> इनकी सौतेली मां थी दोस्तों, ठीक है। बौद्ध धर्म में कर्म एवं पुनर्जन्म को मान्यता दी गई है, यह याद रखिएगा। आगे चलकर इस धर्म में वैभाषिक, सौतांत्रिक, योगाचार या विज्ञानवाद व शून्यवाद जैसी शाखाओं का विकास हुआ। ये तो ये सभी शाखाएं दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित है। बौद्ध धर्म में बुद्ध के जन्म को कमल से, गृहत्याग को अश्व से, ज्ञान को पीपल से, तो बुद्ध के जन्म को कमल से, गृहत्याग को अश्व से, ज्ञान को पीपल से और मृत्यु को स्तूप से दिखाया जाता है। एक चीज आपको बताना भूल गया दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो 24 तीर्थंकर थे जैन धर्म के, इनका प्रतीक चिन्ह जरूर याद रखिए, पूछा गया है कई बार और अब तो और ज्यादा संभावना हो गई। तो ये लिस्ट है: आदिनाथ बैल, अजीतनाथ गज या हाथी, संभवनाथ घोड़ा या अश्व, अभिनंदन नाथ कप या बंदर, सुमतिनाथ सारस या चक्रवा, पद्म प्रभु पद्म या कमल, सुपार्श्वनाथ स्वास्तिक, चंद प्रभु चंद्रमा, सुविधिनाथ मगर, शीतलनाथ कल्पवृक्ष, श्रेयांसनाथ गैंडा, वासुपूज्यनाथ महिष या भैंसा, विमलनाथ बारह या सुअर, अनंतनाथ बाज पक्षी, धर्मनाथ वज्र, शांतिनाथ मृग, कुंथुनाथ अज या बकरा, अरनाथ मीन या मछली, मल्लिनाथ कलश, मुनि सुब्रतनाथ कूर्म, नेमिनाथ नीलकमल, अरिष्टनेमि शंख, पार्श्वनाथ सांप और महावीर सिंह। ये बार बार पढ़ के याद याद रख लीजिएगा, ठीक है। तो हम कहाँ थे?
एग्ज़ाम पॉइंट्स हैं, वेदों के खंडन के कारण बुद्ध नास्तिक कहलाए। जन्म पाँच ईसा पूर्व में नेपाल की तराई में स्थित लुम्बिनी ग्राम में हुआ था इनका, जो उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थ नगर ज़िले में स्थित है। पिता शुद्धोदन थे, माता का नाम महामाया था। कुल शाक्य था, पत्नी यशोधरा थी, अन्य नाम गोपा, बिंबा या भद्रकष्ठा था। प्रथम गुरु थे इनके अलार कलाम, निर्वाण <clears throat> निर्वाण प्राप्ति बोध गया में हुई थी। प्रथम उपदेश इन्होंने सार, सारनाथ में पाँच ब्राह्मण शिष्यों कौंडिन्य, अजीवप्पा, भद्दीय, महानामा को पाली भाषा में दिया था। सर्वाधिक उपदेश इन्होंने कहा दिए तो श्रावस्ती उत्तर प्रदेश में। महापरिनिर्वाण मृत्यु इनकी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर उत्तर प्रदेश में हुई थी। मूल शिक्षा चार आर्य सत्य है इनका। संप्रदाय हीनयान और महायान, बाद में वज्रयान भी आया। मुख्य ग्रंथ दोस्तों त्रिपिटक ग्रंथ है, पाली भाषा में लिखा गया है। त्रिपिटक में तीन ग्रंथ आते हैं, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। प्रधान शिष्य इनके आनंद, चचेरे भाई भी थे ये। त्रिरत्न इनके बुद्ध धर्म, बुद्ध धर्म और संघ। अंतिम उपदेश कुशीनारा में सुमच्छ को दिया था इन्होंने, सुभग, सुभद्र या सुभक्ष को, ठीक है। सुभद्र भी आता है, सुभक्ष भी आता है, तो जो भी सुभद्र को दिया, जो शुद्ध नाम है सुभद्र है। बुद्ध का अंतिम वाक्य, जगत में सभी पदार्थ व्यय धर्मा है, शोक मत करो, ये अंतिम वाक्य थे उनके। बुद्ध का जन्म, ज्ञान प्राप्ति व महापरिनिर्वाण तीनों वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था, इसीलिए वैशाख पूर्णिमा को बुद्ध पूर्णिमा के रूप में भी जाना जाता है। इनका जन्म, ज्ञान प्राप्ति और महापरिनिर्वाण तीनों वैशाख पूर्णिमा के दिन हुआ था। जातक कथाएँ दोस्तों बुद्ध के पूर्व जन्म से संबंधित कथाएँ हैं। बुद्ध के पहले गुरु अलार कलाम, दूसरे रुद्रक रामपुत्र हुए। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कौशल की राजधानी श्रावस्ती में दिए। बौद्ध धर्म की शिक्षाओं में चार आर्य सत्य मुख्य हैं, <clears throat> जिनमें चार आर्य सत्य कौन से हैं? दुख, दुख समुदाय या प्रतीत समुत्पाद व द्वादश निदान। तो प्रतीत समुत्पाद का सिद्धांत किसमें है? बौद्ध धर्म में। या द्वादश निदान का सिद्धांत किसमें है? बौद्ध धर्म में। दुख निरोध व निर्वाण, और चौथा है दुख निरोध मार्ग, जिसको अष्टांगिक मार्ग भी कहा जाता है, अर्थात दुख से दूर होने के मार्ग। बुद्ध ने सारना, सारनाथ में इसी चार आर्य सत्य का उपदेश दिया था। इसे बौद्ध ग्रंथों में धर्मचक्र प्रवर्तन की संज्ञा दी जाती है। रोचक है कि बुद्ध के उपरोक्त चार आर्य सत्यों में सबसे महत्वपूर्ण है दुख समुदाय, क्योंकि बिना इन बारह कारणों को दूर किए निर्वाण या ज्ञान की प्राप्ति संभव नहीं है। बौद्ध धर्म के अन्य मतों में क्षण भंगवाद अर्थात प्रत्येक सत्ता परिवर्तनशील है, अनात्मवाद अनिश्वरवाद मुख्य है।
तो अन्य मत जो है बौद्ध धर्म के, क्षणभंगवाद, अनात्मवाद, अनिश्वरवाद। बुद्ध सभी प्रकार के कर्मकांडी संस्कारों के प्रबल विरोधी भी थे। बुद्ध के प्रसिद्ध वाक्य थे, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, आत्मदीपो भवः। देखिए पूछा आत्मदीपो भव किससे संबंधित है? बौद्ध धर्म से। बौद्ध धर्म के संरक्षक वंश जो थे, हर्यक वंश, मौर्य वंश, कुषाण वंश, इंडो ग्रीक, पुष्यभूति वंश, पाल वंश। मौर्य सम्राट अशोक के नेतृत्व में सर्वप्रथम यह श्रीलंका सहित पूर्वी देशों में फैला। कनिष्क के समय महायान शाखा का विकास चीन, जापान सहित कई देशों में हुआ। महायान शाखा के अंतर्गत बौद्ध धर्म में बड़े पैमाने पर मूर्ति पूजा, ईश्वरवाद एवं उपासना पद्धति अपनाई गई, ठीक है, आदि तत्वों का प्रवेश हुआ। बुद्ध के भस्म पर स्तूप निर्माण करता आठ राजवंश थे। कौन कौन? मगध नरेश अजातशत्रु, वैशाली के लिच्छवी, कपिलवस्तु के शाक्य, अल्लक कप के बुलिप, रामग्राम के कोलिप, बेट द्वीप के ब्राह्मण, पावा के मल्ल और पिप्पलीवन के मोरी। इन्होंने बुद्ध के भस्म पर स्तूप निर्माण कराया था। बौद्ध धर्म और जैन धर्म में अंतर पूछता है तो जैन धर्म वेदों में उसकी प्रणाली का खंडन करता है, बौद्ध धर्म भी वेदों में उसकी सत्ता का खंडन करता है। ईश्वर का खंडन जैन धर्म में है, केवल 24 तीर्थंकरों की सत्ता में विश्वास किया गया है, जबकि ईश्वर की सत्ता खंडन बौद्ध धर्म में भी किया जाता है, किंतु बाद में महायान शाखा में बुद्ध को ईश्वर घोषित कर दिया जाता है और विष्णु का अवतार बताया जाता है। जैन धर्म कर्मवाद <clears throat> विश्वास, कर्मवाद पर विश्वास करता है, कर्मकांडों पर नहीं विश्वास नहीं करता है। बुद्ध द्वारा कर्मकांडों का तीव्र खंडन किया जाता है, तो कर्मकांड का दोनों विरोध करते हैं। अनेक आत्माओं के अस्तित्व में विश्वास करता है जैन धर्म, वहीं बौद्ध धर्म आत्मा का खंडन करता है, चैतन्य को मान्यता देता है। तो ये दोनों प्रमुख अंतर हैं। वर्ण का क्रम जो क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र मानता है जैन, जबकि बौद्ध धर्म वर्ण एवं जाति दोनों का तीव्र खंडन करता है। समाज और समानता पर आधारित है जैन धर्म, और बौद्ध धर्म भी समाज की समानता पर आधारित है, या समाज समानता पर आधारित था बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म का भी जैन धर्म का। प्राकृत भाषा को बढ़ावा दिया गया जैन धर्म में, वहीं पाली भाषा को बढ़ावा दिया गया बौद्ध धर्म में। ज्ञान, कर्म एवं पुनर्जन्म पे विश्वास यह भी करता है, और बौद्ध धर्म जैन धर्म दोनों ज्ञान, कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास रखते हैं। इसके अलावा जो अहिंसा का तत्व है, अहिंसा वो जैन धर्म में बहुत ज्यादा प्रबल है। बौद्ध धर्म भी अहिंसा को मानता है, लेकिन जैन धर्म इस मामले में बौद्ध धर्म से कहीं ज्यादा बृहत है। <clears throat> बुद्ध, ये तो हो गया। अब महाजनपद काल के बारे में जान लीजिए। प्राचीन भारत में राजनीतिक गतिविधियों का परिचय वैदिक काल से प्राप्त होता है, किंतु संगठित एवं विस्तृत साम्राज्य का उदय 600 ईसा पूर्व में मगध के हर्यक वंश अर्थात बिंबिसार, जिसका संस्थापक था हर्यक वंश का, उसके नेतृत्व में हुआ, जो शिशुनाग वंश एवं नंदों के नेतृत्व में विस्तृत हुआ तथा अंततः चाणक्य एवं चंद्रगुप्त की जोड़ी ने इसे विशाल साम्राज्य में बदल दिया। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है। इसी के साथ बुद्ध के समय के दस गणराज्य भी अस्तित्व में थे। दस गणराज्य भी थे। सोलह महाजनपद युग में विभिन्न शक्तियों के मध्य परस्पर संघर्ष जारी रहा 200 वर्षों तक। मगध, काशी, कोसल, अवंती, वत्स, गंधार आदि मुख्य संघर्षरत राज्य थे। अंततः मगध के द्वारा सभी राज्यों को जीतकर, जिसके शासक मगध के शासक क्रमशः थे हर्यक वंश, शिशुनाग वंश और नंद वंश। इसके बाद सभी राज्यों को जीतकर विशाल साम्राज्य मगध को बना दिया गया। नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने भारत में सबसे बड़े साम्राज्य का निर्माण किया तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में। पुराणों में जैन मत के पोषक नंद वंश को शूद्र माना गया है। इस प्रकार मगध का इतिहास मौर्यों के नेतृत्व में भारत के इतिहास में बदल जाता है, जिसका संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था तथा इसे यूनानी स्रोतों में सेंड्रोकोटस एवं एंड्रोकोटस कहा गया है। किसको? चंद्रगुप्त को। ये सोलह महाजनपद है दोस्तों, उनकी राजधानी है, इनको आपको याद रखना है। मगध की राजधानी राजगृह, काशी का वाराणसी, वज्जी का वैशाली, मल्ल का कुशीनारा, अवंती का उज्जैन, उज्जैनी, कोसल का श्रावस्ती, चेदि का शुक्तिमती या शक्तिमती, अंग का चंपा, कुरु का हस्तिनापुर, वत्स का कौशाम्बी, मत्स्य का विराटनगर जो आपका जयपुर राजस्थान के आसपास का क्षेत्र है, पांचाल का अहिच्छत्र, गांधार का तक्षशिला, अश्मक का पोटन या पोतली, ये एकमात्र दक्षिण भारत में स्थित महाजनपद था, कंबोज का राजपुर और शूरसेन का मथुरा। अब विदेशी आक्रमणों पर चर्चा हो जाए। प्रथम विदेशी हमला एवं प्रभाव। विदेशी आक्रमण दोस्तों यूनानी से तो स्ट्रेबो एवं एरियन के अनुसार भारत पर प्रथम हमला फारस के हखमनी वंश के कुरुश या साइरस जिसको इंग्लिश में कहेंगे ने पांच सौ अट्ठावन से 540 ईसा पूर्व में किया। साइरस के उत्तराधिकारी डेरियस ने भी सिंधु के तटवर्ती या दारा भी कहा जाता है, डेरियस ने भी सिंधु के तटवर्ती भूभागों को विजित किया। इसकी जानकारी इसके बेहस्तून, परसिपोलिस एवं नक्शे रुस्तम अभिलेख में होता है। ये डेरियस संबंधित है, याद रखिएगा। ईरानी आक्रमण के प्रभाव से भारत में खरोष्ठी एवं अरामेइक लिपि का प्रचार हुआ। अभिलेख उत्कीर्ण करने की प्रथा शुरू हुई। शासन की क्षत्रप प्रणाली का विकास भी इसी समय हुआ। तो पूछा जाता है शासन की क्षत्रप प्रणाली का विकास कब हुआ, तो ईरानी आक्रमण के प्रभाव के बाद। अब यूनान के सिकंदर का हमला जो हुआ दोस्तों, जो महान सिकंदर महान कहा जाता है, उसका हमला 326 ईसा पूर्व में हुआ था भारत में। सिकंदर का मुख्य संघर्ष वितस्ता या झेलम के युद्ध में राजा पुरु या पोरस से माना जाता है। दोनों के बीच यहाँ पे मैत्री भी हुई थी। ब्यास नदी से ही सिकंदर की सेना वापस लौटी।
उत्तर भारत में इस समय घनानंद नंदवंश का शासक था, उसका शासन था। यही वह जब सिकंदर ने आक्रमण किया था, यही वह समय था जब भारत के निर्माण में गंगा घाटी की भूमिका का प्रारंभ हुआ था। सिकंदर के हमले ने अप्रत्यक्ष रूप से राजनीतिक एकता को बढ़ावा दिया। यहाँ के लोग विदेशी आक्रमणों के प्रति सक्रिय हुए, एक हुए, एक, एक होना शुरू किए। सिकंदर द्वारा निकैया तथा बुफा बुका फेला घोड़े के नाम पर इन दोनों नगरों की स्थापना की गई। निकैया तथा बुफा फेला बहुत महत्वपूर्ण है। सिकंदर द्वारा निकैया एवं बुफा बुका फेला ये घोड़े के नाम थे उसके, उसी के नाम पर दो नगरों की स्थापना उसने की थी। एग्जाम पॉइंट देख लेते हैं कुछ। <clears throat> समकालीन जो गणतंत्र थे, गणतंत्र क्या होता है? जहां पे सबको जो राष्ट्र अध्यक्ष होता है या जो सर्वोच्च पद होता है उसको पाने का चांस या मौका दिया जाता है, अधिकार दिया जाता है। जैसे भारत में है, राष्ट्रपति को ही बन सकता है, वो वंशानुगत पद नहीं होता है। तो कपिलवस्तु के शाक, अल्लकप के बुली, रामग्राम के कोली, पावा के मल्ल, वैशाली के लिच्छवी, सुमसुमार गिर के मग्ग, केशपुत्र के कालाम, कुशीनारा के मल्ल, पिप्पली वन के मोरी और मिथिला के विदेह, ये सभी उस समय के गणतंत्र थे। दस गणतंत्र। उस समय के जो राजवंश थे 600 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व के मध्य हर्यक वंश जिसके संस्थापक बिंबिसार था, राजधानी राजगृह पाटलिपुत्र। शिशुनाग वंश शिशुनाग संस्थापक था इसका, पाटलिपुत्र इसकी भी राजधानी थी। नंद वंश का महापद्मनंद था, पाटलिपुत्र राजधानी थी। मौर्य वंश का चंद्रगुप्त मौर्य था, पाटलिपुत्र राजधानी थी। हर्यक वंश के उदयन द्वारा पाटलिपुत्र की स्थापना की गई थी। पुराण पुराणों के अनुसार नंद शूद्र वंशीय थे। चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का प्रथम सम्राट माना जाता है। हमलों का पार, पारसीक एवं यूनानी प्रभाव देखा जाए तो भारत में प्रचलित खरोष्ठी एवं अरामेइक लिपि पारसियों से प्रेरित है, खासकर अशोक के अभिलेखों में देखी जाती है। मौर्यकालीन शिलालेख एवं अलंकरण फारस के शिलालेखों से प्रभावित हैं। भौगोलिक एवं समुद्री मार्गों की जानकारी से व्यापार को बढ़ावा मिला था। मूर्ति निर्माण की गंधार कला शैली यूनान से प्रेरित थी, बुद्ध की मूर्ति इसी शैली में बनी है। ज्योतिष, दर्शन एवं मुद्रा निर्माण के क्षेत्र में भारत ने यूनानी प्रेरणा ली। भौगोलिक एवं समुद्री मार्गों की जानकारी से व्यापार को बढ़ावा मिला। सिकंदर खैबर दर्रे को पार करके पंजाब एवं सिंधु के कई राज्यों को जीता उसने। इसमें सबसे महत्वपूर्ण सिंधु एवं झेलम के बीच का तक्षशिला, जहां का राजा आम्भी था, वह था। पोरस का राज्य झेलम एवं व्यास नदियों के मध्य स्थित था। सिकंदर का समुद्री मार्ग से वापसी के दौरान बेबीलोनिया के निकट 323 ईसा पूर्व में ज्वर से रोग होने से निधन हो गया। यूनान से संपर्क का प्रभाव भारत पर कई शताब्दियों तक विविध रूपों में रहा।
<clears throat> अब महान मौर्य साम्राज्य के बारे में इसका उदय एवं प्रभाव। भारत भूमि पर स्थापित सबसे बड़े साम्राज्य का निर्माता तथा इसे राजनीतिक एकता एवं प्रशासनिक व्यवस्था में बांधने का श्रेय चंद्रगुप्त मौर्य को जाता है। तक्षशिला विश्वविद्यालय के आचार्य चाणक्य की सहायता से चंद्रगुप्त ने नंद वंश को समाप्त कर 322 ईसा पूर्व में मौर्य वंश स्थापित किया। मौर्य वंश जिसका काल 322 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व माना जाता है, इसके शासकों क्रमशः चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, फिर अशोक आदि के कुशल नेतृत्व में पहली बार वास्तविक अर्थों में राजनीतिक एकता की स्थापना हुई। इसीलिए चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का प्रथम सम्राट तथा अशोक को राष्ट्रीय शासक की संज्ञा प्रजा के प्रति समानता की नीति अपनाने के कारण दी जाती है, उसको महान भी कहा जाता है। ऐतिहासिक स्रोतों की दृष्टि से मौर्य काल पर अभिलेख एवं साहित्य सभी से प्रकाश पड़ता है। भारत में शिलालेख की परंपरा शुरू करने वाला पहला शासक अशोक को माना जाता है। पत्थरों पर लेख लिखवाने का कार्य अशोक के अभिलेखों को पढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति जो था जेम्स प्रिंसेप था, याद रखिएगा अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में ब्राह्मी लिपि में लिखा गया था। ब्राह्मी लिपि की इसने पढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। चंद्रगुप्त मौर्य जो जैन धर्म का संरक्षक एवं चाणक्य का शिष्य था, कब? 305 ईसा पूर्व में सेल्यूकस निकेटक को हराकर तथा मैत्री संधि के द्वारा मेगास्थनीज नामक राजदूत को आमंत्रित करके अपनी उदारता का परिचय दिया। तो मेगास्थनीज किसके शासनकाल में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था, जिसने इंडिका नामक पुस्तक लिखी थी, जिससे मौर्य वंश के समय के प्रशासन या व्यवस्था के बारे में जानकारी हासिल होती है, इतिहास के बारे में जानकारी हासिल होती है। इसी मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई इंडिका से मौर्य राजनीति एवं समाज पर प्रकाश पड़ता है। मौर्यों के साम्राज्य में आधुनिक पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भारत, पूर्वोत्तर एवं दक्षिण भारत में केरल एवं तमिलनाडु को छोड़कर शामिल था, जिसका क्षेत्रफल लगभग 55 लाख वर्ग किलोमीटर था। अभी जो भारत है 32 लाख के आसपास वर्ग किलोमीटर के आसपास है। सोचिए चंद्रगुप्त के क्षेत्र में 55 लाख वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल शामिल था। अब थोड़ा ये देख लेते हैं। मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य 323 से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया। विलियम जोन्स सत्रह सौ तिरानवे में सेंडोकेटस की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य से किया था। जो सेंडोकोटस का मैंने आपको बताया था अभी वर्णन, विलियम जोन्स ने सत्रह सौ तिरानवे में इसकी पहचान चंद्रगुप्त मौर्य से की थी। पुत्र इसका चंद्रगुप्त मौर्य का बिंदुसार था, यूनानी नाम अमित्रोकेंटिस था, दो सौ अट्ठानवे से दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व। बिंदुसार का पुत्र अशोक था, यह राष्ट्रीय शासक कहा जाता है, दो सौ तिहत्तर से दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व। मास्की अभिलेख, अशोक पुराण, अशोक वर्धन, ब्राह्मी लिपि में इनको प्रिया प्रियदर्शी कहा जाता है। सॉरी दोस्तों, मास्की अभिलेख में इनको अशोक, पुराण में, पुराणों में अशोक वर्धन और ब्राह्मी लिपि में इनको प्रियदर्शी कहा गया है। प्रियदर्शी किसे कहा गया है? अशोक को।
अशोक के उत्तराधिकारी जो होते हैं कुणाल, जिसको धर्मवर्धन, दशरथ, बंधुपालित, संप्रति जिनको जैन धर्म का उपासक भी कहा जाता है, संप्रति, ये उत्तराधिकारी थे इनके। शलिशुक, देववर्मन, बृहदत्त जो कि अंतिम मौर्य शासक था, सेनापति पुष्यमित्र शुंग द्वारा एक सौ चौरासी ईसा पूर्व में बृहदत्त की हत्या करके मौर्य वंश समाप्त होता है, शिशुनाग वंश की स्थापना होती है, सॉरी शुंग वंश की स्थापना होती है। प्लूटार्क के शब्दों में छह लाख की सेना के साथ चंद्रगुप्त ने संपूर्ण भारत को रोक डाला था। बिंदुसार, जिसे अमित्रोकेटीज एवं वायुपुराण में भद्रसार भी कहा गया है, आज ये सभी देखिए महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, इनको आपको लिखते जाना है या नोट करते जाना है या बार बार सुन लीजिए तब भी तैयार हो जाएगा। आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। इसका काल तक्षशिला में विद्रोह को छोड़कर शांतिपूर्ण रहा। इसके काल में मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी डायमेकस तथा मिस्र का दूत डायोनीसियस भारत की यात्रा पर आया था। तो कौन किसके दरबार में आया था दोस्तों, याद रखिएगा, मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी डायमेकस और मिस्र का दूत डायोनीसियस, ये सभी बिंदुसार के काल में आए थे, दरबार में आए थे। कौटिल्य का साथ राजनीति एवं प्रशासन का प्राचीनतम ग्रंथ माना जाता है। इसमें पंद्रह अधिकरण, एक सौ अस्सी प्रकरण और छह हजार श्लोक हैं। इससे राज्य के सात अंगों सप्तांग सिद्धांत का ज्ञान हुआ था। श्रीपाम शास्त्री द्वारा अर्थशास्त्र का संकलन एवं प्रकाशन उन 1909 में कराया गया श्री पाम शास्त्री द्वारा। डॉक्टर आर भंडारकर महोदय ने अभिलेखों के आधार पर अशोक का इतिहास लिखा था। अशोक के अभिलेखों को सबसे पहले खोजा गया टी पैंथलर ने, जबकि इन अभिलेखों को अठारह सौ सैंतीस में सर्वप्रथम पढ़ा जेम्स प्रिंसेप ने। तो इन दोनों का याद रखना है, सबसे पहले खोजा टी पैंथलर ने, सबसे पहले पढ़ा प्रिंसेप ने। मौर्यकालीन मंत्रिमंडल तीर्थ को तीर्थ कहा जाता था। सीताध्यक्ष किसे कहा जाता था? कृषि का अध्यक्ष को। समाहर्ता किसे कहा जाता था? राजस्व संग्रहकर्ता को। अशोक के तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध, दक्षिणी राज्य, विदेशी राज्यों की चर्चा है। इस समय पश्चिमी तट का प्रसिद्ध बंदरगाह भृगुकच्छ, सोपारा, पूर्वी तट का ताम्रलिप्ति, ये सभी पश्चिमी तट के प्रसिद्ध बंदरगाह थे। ठीक है। श्रेणी व्यापारियों के संगठन का नाम था। मौर्य काल में सामाजिक समरसता में वृद्धि हुई थी। यूनानियों ने पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा कहा था। किसने? यूनानियों ने। किसको? पाटलिपुत्र को। <clears throat> मौर्य वंश का ही नहीं अपितु भारतीय इतिहास का महानतम राजा अशोक को कहा जाता है। अशोक के जो चौदह शिलालेख थे उसके विषय हमने आपको बताए हैं, कोडिंग कर दी है, कोड में याद रखिएगा, एक बार पढ़ भी दे रहा हूं। पहले में पशु बलि की निंदा, समारोहों पर पशु बलि संबंधी समारोह पर रोक लगा दी गई थी। दूसरे में मानव और पशु चिकित्सा की और समाज कल्याण की बात थी। तीसरे में अधिकारियों का पांच वर्षों में दौरा करने का वर्णन है। चार में धम्म नीति ब्राह्मणों श्रवणों का आदर का।
पांचवें में धम्म महामात्रों की नियुक्ति का वर्णन है। छठे में आत्मनियंत्रण तथा प्रजा हर जगह मुझसे मिल सकती है, इसका वर्णन है। सातवां धर्मों के बीच सहिष्णुता का संदेश है। आठवां धम्म यात्राएं एवं सार्वजनिक निर्माण का वो वर्णन है। सामाजिक उत्सव शिष्टाचार का वर्णन नौवें में है। दसवें में अधिकारियों को हर क्षण प्रजाहित में कार्य करने का है। ग्यारहवें में धम्म नीति उदारता माता पिता की सेवा का वर्णन है। बारहवें में धम्म महामात्र विभिन्न संप्रदायों के बीच सम्मान का उल्लेख है। तेरहवें में कलिंग युद्ध का उल्लेख है। चार विदेशी एवं दक्षिण भारत के राज्यों का भी उल्लेख है। चौदहवां धार्मिक या नैतिक प्रेरणा का उल्लेख है चौदहवें में। इतिहासकारों ने अशोक को राष्ट्रीय शासक की संज्ञा दी। अशोक के शिलालेखों से उसकी नीतियों एवं साम्राज्य की सीमाओं का ज्ञान होता है। प्रारंभ में वह शैव धर्म का अनुयायी था। किसका? शैव धर्म का। किंतु अशोक बाद में मोगल पुत्र तिष्य के प्रभाव से बौद्ध धर्म में शामिल हुआ। बाद में मोगल पुत्र ने बौद्ध धर्म छोड़ करके आजीवक संप्रदाय नामक संप्रदाय की स्थापना की थी। अशोक, जिसकी उपाधि देवानाम प्रिय थी या देवानाम प्रियदर्शी थी, भाब्रू अभिलेख में प्रियदर्शी, पुराणों में अशोकवर्धन नाम मिलता है। अशोक का काल 273 से 232 ईसा पूर्व का है। <clears throat> साम्राज्यवाद से शुरू करके शांति एवं कल्याण हेतु समस्त राजकीय प्रयासों को करने वाला तथा अपनी प्रजा के प्रति समानता का व्यवहार अपनाने वाला पहला महान शासक अशोक को माना जाता है। इसीलिए इतिहासकार इसे राष्ट्रीय शासक की संज्ञा देते हैं। मौर्य सम्राट अशोक की महानता का आधार उसकी कल्याणकारी शांति एवं सहिष्णुता तथा समानता आधारित नीतियां थीं। कलिंग युद्ध के बाद दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग युद्ध हुआ था। अशोक ने साम्राज्यवाद को त्याग कर शांति एवं मैत्री की नीति को अपने राज्य का आधार बनाया था। अशोक ने अपने राज्याभिषेक की चौदहवें वर्ष में धम्म महात्मा नामक अधिकारियों की नियुक्ति की। कब? चौदहवें वर्ष में, जो जनता के बीच विभिन्न कल्याणकारी कार्यों को संपन्न करते थे। भारत में शिलालेख स्थापित करने वाला पहला सम्राट अशोक है। चार भाषाओं में जारी शिलालेख ग्रीक, खरोष्ठी, अरामाइक, ब्राह्मी, सर्वाधिक ब्राह्मी लिपि में एवं प्राकृतिक भाषा में इनका अभिलेख पाया जाता है। तो चारों इन चार भाषाओं में पाया जाता है, लेकिन सर्वाधिक जो पाया जाता है ब्राह्मी लिपि में एवं प्राकृतिक भाषा में, प्राकृत भाषा में। देखिए ब्राह्मी लिपि है, प्राकृत भाषा, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। अशोक के बृहद शिलालेख चौदह हैं। मास्की, गुजरा, नेत्तूर एवं उडेगोलम अभिलेखों में अशोक के नाम का उल्लेख है। कहा? मास्की, गुर्जरा, नेत्तूर और उडेगोलम में। अशोक के इलाहाबाद स्तंभ लेख में, जिसे रानी का भी अभिलेख कहा जाता है, उसकी पत्नी कारुवोकी का नाम मिलता है। बौद्ध ग्रंथों में वर्णित अन्य पालियों में असंगमित्रा, महादेवी, तिष्यरक्षिता का नाम, इसके दो पुत्र कुणाल एवं महेंद्र थे तथा पुत्रियों में संघमित्रा एवं चारुमती का नाम प्राप्त होता है। कल्हड़ की राजतरंगिणी में अशोक के एक पुत्र जालौक का नाम मिलता है। इससे अशोक के शैव धर्म के अनुयायी एवं श्रीनगर के संस्थापक होने की सूचना प्राप्त होती है।
कलिंग युद्ध की बात करें तो दो सौ ईसा पूर्व में हुई। अशोक के जीवन का निर्णायक युद्ध कहा जाता है, जो उसके राज्याभिषेक के आठवें वर्ष में हुआ था। तेरहवें शिलालेख से ज्ञात होता है, अशोक का सबसे बड़ा शिलालेख भी है तेरहवां शिलालेख दोस्तों याद रखिएगा। उससे ज्ञात होता है कि इसमें एक लाख लोग मारे गए थे कलिंग युद्ध में तथा डेढ़ लाख लोग बंदी बनाए गए थे। इसी के बाद अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी होगा। राजाभिषेक के दसवें वर्ष बौद्ध गुरु मोगलपुत्र तिष्य के प्रभाव में बौद्ध धर्म का अपनाया इन्होंने। तीसरी बौद्ध सभा का आयोजन भी अशोक के समय में हुआ। अशोक की शांति, सहअस्तित्व, सहिष्णुता एवं समानता की नीति समकालीन समाज के लिए जहां पूर्णतः नए तत्व थे, इन्हीं लोकतांत्रिक मूल्यों के कारण आज अशोक की गणना विश्व के महान शासकों में की जाती है। यही अशोक के राष्ट्रीय शासक होने का आधार भी है। प्रसिद्ध सुदर्शन झील जो है गुजरात का निर्माण सर्वप्रथम चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया, जिसका संवर्धन अर्थात इसका विकास या जिसमें सुधार अशोक और रुद्रदामन, इसका ज्ञान रुद्रदामन के संस्कृत में लिखे जूनागढ़ अभिलेख से प्राप्त होता है एवं स्कंदगुप्त ने भी कराया था। स्कंदगुप्त गुप्त वंश का शासक था। मौर्य साम्राज्य का पतन एक सौ चौरासी ईस्वी ईसा पूर्व में इसके अंतिम शासक विदत्त की हत्या इसके ही सेनापति पुष्पदंत शुंग के द्वारा हुई थी। <clears throat> Maurya कालीन प्रमुख कर जो थे, भाग जो था कृषकों द्वारा उत्पाद से प्राप्त हिस्सा था लगभग एक बटे छह। प्रवेश जो था आयात कर था, निष्क्रास्य निर्यात कर था, प्रणय आपातकालीन कर था और बलि एक प्रकार का भू राजस्व कर था। मौर्य काल से संबंधित विविध विविध तथ्य जो थे, प्रांत, मंडल, विषय, स्थानीय, द्रोणमुख, खारवटिक संग्रहण ग्राम, ये क्रम से अर्थात आरो अवरोही क्रम में जो साम्राज्यिक व्यवस्था थी वो थी, संरचना थी। सबसे निचले स्तर पे ग्राम आता था, सबसे उच्च स्तर पे प्रांत। अर्थशास्त्र के छठवें अधिकरण में सप्तांग सिद्धांत का वर्णन है। किसमें? छठवें अधिकरण में। देखिए ये बहुत पूछता है मौर्यकालीन प्रमुख अधिकारी उनके कार्य। तो एस्टोनोमाई नगर का अधिकारी, रूपदर्शक, सिक्कों की जांच करता प्रधान अधिकारी होता था। संवर्णिक टकसाल का प्रमुख अधिकारी, व्यवहारिक दीवानी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, समाहर्ता कर निर्धारण का सर्वोच्च अधिकारी, सन्निधाता राजकीय कोषागार और भंडाराघर का संरक्षक होता था। राज्युक साम्राज्य में न्याय एवं राजस्व का अधिकारी, युक्तक जिला में राजस्व वसूली का कार्य करने वाले अधिकारी, महात्मा महात्मा त्यास्पर्श ये गुप्तचर विभाग का प्रधान, लक्षणाध्यक्ष टकसाल का अध्यक्ष, सीताध्यक्ष राजकीय भूमि, पत्तनाध्यक्ष ये बंदरगाहों का अधिकारी, पौतवाध्यक्ष नापतोल बाट व तराजू का अध्यक्ष होता था।
और मौर्योत्तर काल से गुप्त, पूर्व गुप्ता, गुप्त काल की घटनाओं को पढ़ेंगे। इसे राजनीतिक विकेंद्रीकरण का और सांस्कृतिक विविधता का काल भी कहा जाता है। राजनीतिक विकेंद्रीकरण क्या होता है? जो राजनीति अर्थात राजनीतिक सत्ता है, जो शक्ति है, वो ऊपर से नीचे की तरफ जब स्थानांतरित होती है, कई भागों में बढ़ती, जैसे भारत में है, केंद्र के पास शक्ति है, राज्य के पास शक्ति है, फिर ग्राम में स्थानीय शासन है, नगर में नगर पंचायतें हैं, तो शक्तियों का विभाजन है। मौर्य साम्राज्य में आप देखेंगे शक्तियां केंद्रीकृत थी, राजा ही सब कुछ सर्वे सर्वा होता था। तो राजनीतिक दृष्टि से देखें तो यह काल क्षेत्रीय शक्तियों में विदेशी हमलों का काल था। प्राय इतिहासकार इसे अंधकार युग भी कहते हैं, लेकिन आज आर्थिक विकास, धार्मिक साहित्यिक प्रगति, नगरीकरण में वृद्धि आदि के आधार पर इसे स्वर्ण युग तक की संज्ञा दी जाती है। मार्क्सवादी इतिहासकार इसे स्वर्ण युग कहते हैं। इस काल में प्रमुख राजवंश जो थे उपरोक्त शक्तियों में उत्तर भारत में शुंगों ने विशाल राज्य तथा दक्षिण भारत में सातवाहनों ने विशाल राज्य स्थापित किए। विदेशी ग्रीक शासकों में मेनांडर लोकप्रिय हुआ। कुषाण वंश में कनिष्क महानतम शासक हुआ। दोनों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया। कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर थी। इन विदेशी शासकों ने भारतीय धर्म एवं संस्कृति को अपनाया। खारबेल का परिचय उसके हाथी गुम्फा अभिलेख से प्राप्त होता है। तो हाथी गुम्फा अभिलेख अब पीसीएस 2018 में पूछा भी गया था प्री में, किससे संबंधित है? खारवेल से। इसने समकालीन शक्तियों को हराया। मौर्योत्तर काल में प्रमुख घटना चक्र जो हुए थे, सर्वप्रथम स्वर्ण धातु के सिक्के इंडो ग्रीक शासकों ने तथा सर्वाधिक स्वर्ण धातु के सिक्के कुषाण ने चलाए थे। विदेशी हमलावरों इंडो ग्रीक शक पल्लव कुषाणों द्वारा भारतीय धर्मों को अंगीकार करना तथा इनके द्वारा विदेशी व्यापार को बढ़ावा देना, रोम साम्राज्य को भारत से व्यापार महत्वपूर्ण माना जाता है। जो निर्यातित वस्तुएं थे, हीरे, मोती, वस्त्र, मसाले थे। मूर्तिकला की दो शैलियों गंधार, मथुरा कला शैली अस्तित्व में आई थी। इस काल में सबसे बड़े साम्राज्य निर्माता कुषाण वंश के कनिष्क ने चतुर्थ बौद्ध संगीत में, जो कश्मीर के कुंडल में होता है, महायान शाखा को संरक्षण दिया एवं उसका प्रसार किया था। तो कनिष्क ने महायान शाखा को संरक्षण दिया था। ये प्रमुख वंश हैं, उनके संस्थापक संस्थापक हैं शुंग वंश पुष्यमित्र शुंग, कर्ण वंश का वासुदेव, सातवाहन वंश सिमुक, इंडो ग्रीक का डेमेट्रियस प्रथम, शक का माउस, पहलव का मिथ्रेडेटस, कुषाण का कुजुल कडफिसेस, मौखरी का ईशान वर्मन, मैत्रक का भटार्क और पुष्यभूमि का या पुष्यभूति का प्रभाकर वर्धन, पुष्यभूति वंश का या वर्धन वंश भी कहा जाता है। प्रसिद्ध शक संवत अठारह अठहत्तर ईस्वी, राष्ट्रीय संवत भी इसको कहा जाता है, राष्ट्रीय राष्ट्रीय संवत ये भारत का ये कनिष्क के राज्यारोहण संबंधित है, इसे आज राष्ट्रीय संवत माना जाता है। महाभाषा महाभाष्य के लेखक जो थे पतंजलि थे, ये शुंग के ही दरबारी थे, पुष्यमित्र शुंग के। रोमन साम्राज्य से व्यापार पचपन करोड़ सिस्टर हेतु यह काल प्रसिद्ध है।
नेचुरल हिस्ट्री किसने लिखी थी? प्लिनी, इसी के समय लिखी गई पुस्तक थी। प्रमुख अभिलेख व शासक याद रखिएगा हमेशा के लिए। हाथी गुम्फा अभिलेख कलिंगराज खारवेल, जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन से, नासिक अभिलेख गौतमी बलशी से, <clears throat> प्रयाग स्तंभ लेख समुद्रगुप्त से, ऐहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय से, मंदसौर अभिलेख मालवा नरेश यशोवर्मन से, ग्वालियर अभिलेख प्रतिहार नरेश भोजमन भोज से, भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख स्कंदगुप्त से, मथुरा स्तंभ लेख चंद्रगुप्त द्वितीय से, मेहरौली स्तंभ लेख चंद्रगुप्त द्वितीय से, भिलसद लेख कुमार गुप्त प्रथम थे, भीतरी स्कंदगुप्त से, एरण बुद्धगुप्त से। मौर्योत्तर युग दोस्तों दो एक सौ चौरासी ईसा पूर्व से दो सौ पचहत्तर ईसा पूर्व ईस्वी तक माना जाता है। यह पूर्व गुप्त युग भी कहा जाता है। से पूर्व गुप्त युग को कुछ इतिहासकारों ने अंधकार युग एवं विभिन्न क्षेत्रीय एवं विदेशी शक्तियों इंडो ग्रीक, शक, पहलव, कुषाण के बीच सत्ता संघर्ष का काल माना है। रोचक है कि इसी बीच संगम युग, दक्षिण भारत के चोल, चेर, पांड्य जो प्रमुख शासक थे वहां के, महत्वपूर्ण पक्षों की जानकारी इसी समय प्राप्त होती है। मार्क्स मार्क्सवादी इतिहासकारों ने इस काल में हुए आर्थिक एवं सांस्कृतिक आधार पर इसे स्वर्ण युग की संज्ञा दी है। सामान्यतः गुप्त काल स्वर्ण काल कहा जाता है, लेकिन मार्क्सवादी इतिहासकारों ने इसी युग को स्वर्ण युग की संज्ञा दी है। इस काल का महत्व सांस्कृतिक एवं आर्थिक दृष्टि से विकास के कारण अधिक है। ब्राह्मण एवं बौद्ध धर्म के विकास के साथ विदेशी तत्वों का भारतीय संस्कृति में विश्वास एवं संरक्षण महत्वपूर्ण पक्ष माना जाता है। मेनांडर कनिष्क ने बौद्ध धर्म, रुद्रदामन ने वैष्णव धर्म अपनाया था। इस काल में आर्थिक दृष्टि से मध्य एशिया, पश्चिम एशिया एवं रोमन साम्राज्य के साथ व्यापार ने उद्योगों को बढ़ावा दिया। इसी काल में इंडो ग्रीक शासकों द्वारा सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के चित्र एवं लेखयुक्त चलाए गए। तो इंडो ग्रीक शासकों ने सबसे पहले स्वर्ण सिक्कों का प्रयोग किया। इस काल के प्रमुख उद्योगों में वस्त्र उद्योग, धातु शिल्प, रत्नाभूषण प्रमुख थे। Periplus of the Erythraean Sea के अनुसार काली मिर्च, मोती, हाथी दांत, सुगंधित पदार्थ, मलमल यहाँ के मुख्य निर्यात थे। रोम को जाता था मलमल खासकर। भारत के पश्चिमी तट पर बैरी गाजा, भड़ोच, आज भड़ोच नाम से जाना जाता है, अरिकमेडु दक्षिण पूर्वी तट, ये सब मुख्य बंदरगाह थे। कुषाणों के नियंत्रण में चर्चित सिल्क मार्ग मध्य एशिया, चीन एवं रोम को जोड़ने वाला से होने वाले व्यापार से भारत लाभान्वित हुआ। इस काल में कुषाणों द्वारा सबसे शुद्ध स्वर्ण धातु के सिक्के जारी किए गए 124 ग्रेन के, जो समृद्धि का सूचक माना जाता है। मौर्योत्तर काल सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक परिवर्तन दृष्टि से यह एक ऐसा काल माना जाता है जिसमें हमारे धर्म को विदेशों द्वारा न केवल मान्यता दी गई, अपितु हमारे संस्कृति का विदेशों में प्रसार भी हुआ। इसी समय मूर्तिकला की गांधार, हेलेनिस्टिक कला शैली जिसको कहते हैं, एवं मथुरा कला शैली अस्तित्व में आई। बौद्ध धर्म की महायान शाखा अस्तित्व में आई कनिष्क काल में। भागवत धर्म का विकास भी इसी काल में हुआ। यज्ञ विधि विधान पुष्यमित्र एवं सातकर्णी संबंधित है, इसका पुनः प्रारंभ इस काल में देखा जाता है, देखने को मिलता है।
समाज मुख्यतः वर्णाश्रम व्यवस्था पर आधारित था, किंतु जनजीवन शांत एवं प्रगतिशील था। विदेशियों ने भारतीय समाज को स्वीकार किया। शास्त्र एवं व्रात्य क्षत्रिय का दर्जा इन्हें दिया गया। शास्त्रों में व्रात्य क्षत्रिय का दर्जा इनको दिया गया। शक एवं या बाह्य क्षत्रिय भी कह सकते हैं इसको, बाहर से आकर के जो यहाँ की रीति रिवाजों को अपना लिया, उनको, उन राजाओं को, विदेशियों को भारतीय समाज ने स्वीकार किया और व्रात क्षत्रिय इनको कहा गया। शक एवं सातवाहनों के बीच वैवाहिक संबंध भी हुए। बौद्ध धर्म में महायान शाखा का विकास इसी काल में हुआ, कनिष्क के काल में चौथी बौद्ध संगीत में खासकर। हीनयान में जहाँ बुद्ध को महापुरुष माना गया, वहीं महायान में बुद्ध को ईश्वर का दर्जा दिया गया तथा बड़े पैमाने पर मूर्ति पूजा का प्रारंभ हुआ। हीनयान जहाँ रूढ़िवादी है, वहीं महायान उदार है। महायान में आत्मा एवं पुनर्जन्म में भी विश्वास प्रकट किया गया। इस काल में सबसे बड़े साम्राज्य पर कुषाणों ने राज्य किया, किंतु सबसे लंबे समय तक शासन सातवाहन वंश के शासकों ने किया था। इस काल में आर्थिक एवं सांस्कृतिक दृष्टि से प्रगति हुई, अतः इसे अंधकार काल कहना तर्कसंगत नहीं है। रोचक है कि दक्षिण भारत में सातवाहन वंश ने सबसे बड़े, सबसे पहले ब्राह्मणों को भूमि अनुदान देने की प्रथा शुरू की तथा इस वंश ने शीशे के सिक्के जारी किए। किसने? सातवाहन वंश ने। कुषाणों के बाद भारत में पुनः विकेंद्रीकरण का युग प्रारंभ हुआ। संगम युग से संबंधित बहुत प्रश्न आते हैं, सारे तथ्यों को देख लेते हैं। संगम शब्द का प्रयोग दक्षिण भारत में कवियों के सम्मेलन एवं चोल, चेर, पांड्य राज्यों के सांस्कृतिक अध्ययन के संदर्भ में किया जाता है। संगम, कवियों का सम्मेलन या संगम। सुदूर दक्षिण का इतिहास संगम साहित्य से ज्ञात होता है। इसका काल लगभग 200 ईसा पूर्व से तो 300 ईसा ईस्वी तक माना जाता है। संगम साहित्य के अनुसार एक सौ सत्तानवे पांड्य राजाओं में आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे कवियों का को राजकीय संरक्षण दिया गया था। इन दक्षिण राज्यों का सर्वप्रथम साहित्यिक उल्लेख मुगल मेगास्थनीज के इंडिका में किया गया है तथा अशोक ने अपने तेरहवें शिलालेख में चोर, चेर, पांड्य राज्य के साथ सातपुत का उल्लेख, चार राज्यों का, दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख किया गया है। तिरुक्का पुलियर, चोल, चेर, पांड्य तीनों राज्यों का संगम स्थल था। क्या? तिरुक्का पुलियर। संगम युगीन राज में पांड्यों के संरक्षण में संपन्न संगम में सर्वाधिक प्राचीन वंश चेर का सबसे अधिक उल्लेख मिलता है। तोलक्कापियम द्वितीय संगम काल की रचना है। यह एक व्याकरण ग्रंथ है जिसमें आठ प्रकार के विवाह का वर्णन मिलता है। पुहार में अनेक यवन बस्तियों के साक्ष्य मिले हैं। संगम तीन हुए हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। प्रथम के अध्यक्ष अगस्त थे। किसके संरक्षण हुआ था? तीनों देखिए पांड्य ही इसके संरक्षक थे, तीनों संगमों के। जो पहला संगम स्थल था मथुरा था, द्वितीय कपाटपुरम था अलयम, और तीसरा उत्तरी मदुरा में हुआ था। अर्थात पहला और तीसरा मदुरा में हुआ था। प्रथम, द्वितीय, तृतीय में, द्वितीय में जो अध्यक्ष थे तोलक्का पियर थे और तृतीय में अध्यक्ष थे नकीरर थे।
संगमकालीन राज्य चेर राज्य को देखा जाए तो इनका प्रतीक चिन्ह धनुष था। उदयन जेरल इस वंश का प्रथम शासक था। उसने महाभारत के युद्ध में भाग लेने वाले वीरों को भोजन कराया था। सेनगुट्टवन इस वंश का महानतम शासक था। सेनगुट्टवन ने उत्तर भारत की चढ़ाई की और गंगा नदी को पार किया था। तो इसने सेनगुट्टवन ने उत्तर भारत की चढ़ाई की और गंगा नदी को पार किया था। तमिल महाकाव्य शिलप्पधिकारम के अनुसार सेनगुट्टवन कौमार की देवी का उपासना संबंधित पत्नी संप्रदाय का संस्थापक था। चोल राज्य चो, चोल राज की बात की जाए तो चोल वंश जो था दक्षिण भारत का प्राचीनतम एवं सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला वंश था। इनका प्रतीक चिन्ह बाघ था। चोलों की तटीय राजधानी पुहार पत्तनम थी। इसका सर्वप्रथम उल्लेख अशोक के तेरहवें शिलालेख में तथा मेगस्थनीज के इंडिका में हुआ है। चोलों के दीर्घकालीन इतिहास के प्रथम भाग में 200 ईसा पूर्व से दो आठ सौ ईस्वी तक का इतिहास है। दूसरे भाग में नौवीं शताब्दी से राज <clears throat> जिसमें विजयालय से लेकर राजेंद्र राजराज राजेंद्र प्रथम एवं राजेंद्र तृतीय तक अर्थात बारह सौ पचासी पचास ईस्वी तक का इतिहास शामिल है। चोलों में प्रथम महान शासक करिकाल हुआ था, जो सात स्वरों का ज्ञाता एवं वैदिक धर्मानुयायी था। पूछ सकते हैं सात स्वरों का ज्ञाता कौन था, तो करिकाल। पेरुन रकिल्ली नामक चोल शासक ने राजसूय यज्ञ किया था। पांड्य राज्य की बात की जाए तो पांड्यों का सर्वप्रथम उल्लेख मेगस्थनीज ने किया था। इसकी राजधानी मदुरै थी। पांड्यों का प्रतीक चिन्ह मछली था। पांड्य शासक नडियोन ने समुद्र पूजा का प्रचलन किया था। दक्षिण भारत में मुरुगन की उपासना की जाती थी। मुरुगन का नाम सुब्रमण्यम भी मिलता है और स्कंद कार्तिकेय से इस देवता का एकीकरण हो जाता है। स्कंद या कार्तिकेय जो भगवान शिव और पार्वती के पुत्र हैं, माता पार्वती के। मोतियों के लिए प्रसिद्ध पांड्य राज्य कला एवं संस्कृति का संरक्षक था। एनआरडी दोस्तों, ये संगम काल के बारे में एनआरडी सैन्य अधिकारी था। वेनिगर बहुत पूछता है ये। व्यापारी, वेल्लाल किसान, मंडलम, नाड, उर, पेरुर और मनरम, ये सभी जो सामाजिक संरचनाएँ थी जिसमें मंडलम सबसे बड़ा राज्य होता था, नाडु प्रांत होता था, नगर को उर कहते थे, बड़े गाँव को पेरुर कहते थे और स्थानीय सभा को मनरम कहते थे। पुलैयन रस्सी बुनने वाले थे, कडमई राजा को दिया जाने वाला शुल्क था, वरियम उपज के आधार पर लिया जाने वाला कर था, बेली भूमाप इकाई थी, विडेलियर या पाणर नर्तक नर्तकियों का समूह था, कैडेसियर खेती एवं मजदूरी कार्य करने वाला निम्न वर्ग था, एनियर शिकारी, अरसर शासक, अंडनर ब्राह्मण, पाँच तिड़े प्रणय निवेदन, इराबू जबरन लिया जाने वाला कर पूछा भी गया था ये, मरुतम कृषक क्षेत्र, मुल्लय चारागाह, उलगु सीमा शुल्क, औनग बाजार, उमड़न नमक व्यापार, अटियोर कृषि दाल, मलवर डाकू, पेरुनल राजा का जन्म दिवस, कराई भूमिकर, चतुर्वेदी मंगलम ब्राह्मणों को दी जाने वाले दी गए, दिए गए कर मुक्ति भूमि, सिरैयूर छोटा ग्राम।
संगम साहित्य जो थे उसके रचनाकार याद रखिए, तुलाकप्पियम तुलाकप्पियर ने इसकी रचना की थी, सुल्लपाधिकारम का इलेंगो आदिगल ने, जीवक चिंतामणि के तिरुक्त केदवर ने, कुरल का तिरुवल्लुवर ने, पत्तुपान का दस गीतों का संग्रह, सॉरी पुत्तुपातु अहना नुरु इसका नाम है, जो दस गीतों का संग्रह है, इसका रुद्र शर्मन ने किया था। तिरुमरुकात्रुत्पदय नक्कीरन ने इसकी रचना की थी। मणिमेखले की रचना शीतलय सत्तनार ने की थी। बाप रे, इतने भयानक नाम। चोल साम्राज्य की बात की जाए तो चोलों का राजनीतिक उत्कर्ष दसवीं शताब्दी के मध्य में शुरू हुआ, जबकि इसका प्रारंभिक इतिहास संगम युग से शुरू होता है। विजयालय इसका जो प्रथम शासक था, इसका संस्थापक माना जाता है चोल साम्राज्य का 850 से 75 ईस्वी। विजयालय पल्लवों का सामंत था। आदित्य प्रथम दोस्तों, इसने चोलों को पूर्ण रूप से स्वतंत्र किया। परांतक प्रथम चोल साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक इसको माना जाता है। इसने मदुरै कोंड की उपाधि धारण की थी। राजराज प्रथम दोस्तों, इसका काल देखिए, देखते जाइए। इसने श्रीलंका के उत्तरी भाग को जीतकर चोल साम्राज्य को नया प्रांत बनाया था। किसने? राजराज प्रथम ने। इसने तंजौर में बृहदेश्वर या राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया। पूछता है, शिवपाद शेखर की उपाधि इसने धारण की। राजराज प्रथम ने स्थानीय स्तर पर स्वशासन की व्यवस्था प्रारंभ की। राजेंद्र प्रथम दोस्तों, संपूर्ण श्रीलंका को इसने विजित किया था। राजेंद्र प्रथम ने अरब सागर पर अपनी प्रभुत्व स्थापित की थी। ये सभी बहुत महत्वपूर्ण तथ्य हैं। उत्तर में उसने बंगाल के पाल शासक महिपाल को पराजित किया था। इस गंगा घाटी अभियान की सफलता पर राजेंद्र ने गंगई कोंड चोल की उपाधि धारण की तथा इसके उपलक्ष्य में उसने गंगई कोंड चोलपुरम नामक नई राजधानी की स्थापना की। इसकी उपाधि पंडित चोल की थी। पंडित चोल किसे कहा जाता है? राजेंद्र प्रथम को। राजराज राजाधिराज प्रथम दोस्तों, इसने अपनी विजयों के उपलब्धि में अश्वमेध यज्ञ किया। देखिए क्रम भी याद रखिएगा सबका। राजा धीराज प्रथम, इसने अपनी विजयों के उपलक्ष्य में अश्वमेध यज्ञ किया था। राजेंद्र द्वितीय चालुक्यों को इसने पराजित किया था। वीर राजेंद्र दोस्तों तुंगभद्रा में डूबकर इसने आत्महत्या कर ली थी। कुछ समय के लिए अधिराजेंद्र शासक हुआ। इसकी हत्या जन विद्रोह में हुई थी। कुलोतुंग प्रथम बहुत महान है, बहुत प्रथम, बहुत विख्यात शासक। एक दूत इसने, दूत मंडल इसने चीन में भेजा था। अंतिम चोल शासक जो था राजेंद्र तृतीय था, इसने पांड्य राज की अधीनता स्वीकार कर ली थी। चोलकालीन जो विशेष तथ्य हैं, चोल साम्राज्य में प्रवेश तथा मंडलों की संख्या आठ थी। कुलोतुंग तृतीय के शासनकाल में प्रसिद्ध कवि कंबन था, जिसने तमिल रामायण की रचना की। यह तमिल साहित्य का महाकाव्य माना जाता है। कंबन तमिल रामायण को। चोल शासकों में राजराज प्रथम, राजेंद्र प्रथम और कुलोत्तुंग प्रथम ने चीन में अपने व्यापारिक मंडल भेजे थे, याद रखिएगा। चोल द्रविड़ शैली की मुख्य विशेषता विमान का निर्माण करना है। जो विमान देखे आप मंदिरों में देखते हैं। पांड्य द्रविड़ शैली की मुख्य विशेषता गोपुरम। चोल सम्राट परांतक के शासन के बारहवें एवं चौदहवें वर्ष गोपुरम क्या है दोस्तों? द्रविड़ शैली, पाल पांड्य द्रविड़ शैली की मुख्य विशेषता गोपुरम। गोपुरम क्या है? मंदिरों के प्रवेश द्वार, बड़े बड़े भव्य प्रवेश द्वार बनाए थे, उनको गोपुरम कहते हैं। ठीक है, द्रविड़ शैली की विशेषता होती है मंदिर निर्माण शैली की। चोल सम्राट परांतक के शासन के बारहवें एवं चौदहवें वर्ष प्रसिद्ध उत्तर मेरूर अभिलेख से चोलकालीन स्थानीय स्वशासन एवं ग्राम प्रशासन का वर्णन मिलता है। तो पूछेगा ग्रामीण स्थानीय स्वशासन किसका प्रसिद्ध है? चोल काल का। किसमें मिलता है? उत्तर मेरूर अभिलेख से। किससे संबंधित है? चोल काल से। अब गुप्त काल में आ जाते हैं। प्राचीन भारत का स्वर्णकाल कहा जाता है, 275 से 550 ईस्वी इसका काल है। इसका चतुर्दिक विकास होता है, इसमें कला का, संस्कृति का, समाज का, धर्म का, सबका। ठीक है, तो स्वर्ण काल का अर्थ चतुर्थिक विकास का काल है। अधिकांश इतिहासकारों ने यह संज्ञा गुप्त काल को दी है। गुप्त वंश जिसका संस्थापक श्रीगुप्त थे, उसका उदय राजनीतिक एवं सांस्कृतिक एकीकरण की दृष्टि से महत्वपूर्ण माना गया है। लंबे समय बाद छोटे छोटे राज्यों का विनाश करके समुद्रगुप्त द्वारा विशाल साम्राज्य का निर्माण किया गया। पता नहीं क्यों रुक गया था। तो शक शासक पश्चिमी भारत जो सौराष्ट्र में स्थित था, शक वहां पर शासन करते थे, उसको नष्ट करने के कारण भी चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य गुप्तों का महत्व काफी बढ़ गया था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने शक शासक को नष्ट किया था, उसको समाप्त किया था। इसी वंश को सर्वाधिक अभिलेखों को जारी करने एवं सर्वाधिक स्वर्ण सिक्के चलाने का श्रेय प्राप्त होता है। सर्वाधिक जो शुद्ध स्वर्ण सिक्के थे कुषाणों ने, और सर्वाधिक मात्रा में स्वर्ण सिक्के दोस्तों यह गुप्तों ने जारी किए थे, और सर्वाधिक अभिलेख भी इन्होंने जारी किए थे। गुप्तों के नेतृत्व में सांस्कृतिक एवं आर्थिक विकास ने इसे स्वर्ण युग की संज्ञा दिलाई, किंतु इतिहासकारों ने यह भी दिखाया कि दास प्रथा जो 50 प्रकार के थे, जाति अस्पृश्यता में वृद्धि हुई, सामंती ढांचे का विकास हुआ, विशेषाधिकार युक्त समाज ने गुप्तकाल की प्रगति को रोक दिया था। रोचक है कि गुप्त नरेशों की सहिष्णुता एवं उदारता से बहुपक्षीय जीवन का विकास हुआ था। गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त थे। चीनी भाषा में इनको चेलिकीतो भी कहा जाता है। महानतम शासक चंद्रगुप्त द्वितीय थे, विक्रमादित्य। और इसके अलावा महानतम शासक में समुद्रगुप्त भी कहा जाता है, वह भी महानतम शासक था। तो इसमें विवाद है। राजकीय धर्म जो था इनका वैष्णव था, राजकीय भाषा संस्कृत थी, राजकीय चिन्ह गणुर था। मंदिरों के निर्माण का काल भी कहा जाता है इसको। कानपुर में भीतर गांव का ईंट का मंदिर प्रसिद्ध है। सर्वाधिक युद्ध लड़ने वाला जो शासक था समुद्रगुप्त था।
कालिदास, आर्यभट्ट इसी काल के थे, जो आकार ये दोनों ही चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल में रहते, उसमें दरबार में रहते थे, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त द्वितीय के। संस्कृत भाषा का विकास इस युग में सर्वाधिक विकास हुआ। चंद्रगुप्त प्रथम की बात की जाए तो तीन तीन सौ उन्नीस से ईस्वी से तीन सौ चौबीस ईस्वी तक रहे। सर्वप्रथम देखिए मौर्य में चंद्रगुप्त अलग थे, इसमें चंद्रगुप्त अलग हैं, आप ये मत कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य अलग था। तो महाराजा धीराज की उपाधि सबसे पहले चंद्रगुप्त प्रथम ने धारण की थी। गुप्त संवत भी इसी ने चलाया था 319 ईस्वी में। चंद्रगुप्त प्रथम ने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह किया था, इसी में इसी से समुद्रगुप्त का जन्म हुआ था। सन सर्वप्रथम चंद्रगुप्त प्रथम ने ही रजत या चांदी की सिक्के या मुद्राएं चलाई थी। समुद्रगुप्त का शासनकाल 335 ईस्वी से 375 ईस्वी तक रहा। समुद्रगुप्त के विजयों का वर्णन हमें हरिखेड़ के प्राप्त प्रयाग प्रशस्ति में प्राप्त होता है। उसने उत्तर भारत के नौ एवं दक्षिण भारत के बारह शासकों को पराजित किया था। इन्हीं विजयों को देखकर बी ए स्मिथ ने समुद्रगुप्त को भारत के नेपोलियन की संज्ञा दी है। समुद्रगुप्त की दक्षिणापथ विजय को राय चौधरी ने धर्म विजय की संज्ञा प्रदान की है। <clears throat> प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार समुद्रगुप्त की दिग्विजय का उद्देश्य धरशिबंध था। उसकी उत्तरी भारत में अपनाई गई नीति को प्रसभोहरण तथा दक्षिण भारत में ग्रहण मोक्षानुग्रह कहा जाता है। समुद्रगुप्त विजेता के साथ साथ कवि, संगीतज्ञ एवं विद्या का संरक्षक था। समुद्रगुप्त ने महान बौद्ध भिक्षु वसुबंध को संरक्षण दिया था, ये पूछा भी गया है। चंद्रगुप्त द्वितीय, इसका चंद्रगुप्त द्वितीय की बात की जाए तो 380 से 412 ईस्वी तक इसका शासन रहा। इसका अन्य नाम देवगुप्त, देवराय एवं देवशी था। उपाधियां विक्रमादित्य एवं परम भागवत की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय की दिग्विजयों का उल्लेख उसके उदयगिरी गुहालेख से होता है, जो उड़ीसा में स्थित है। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ विद्वानों की एक मंडली निवास करती थी, जिसे नवरत्न कहा जाता है, जिसमें कालिदास, धन्वंतरी, छपड़क, अमर सिंह, शंकुवेताल भट्ट, घटक कर्पर, वारामिहिर, वरचरित जैसे विद्वान थे। चीनी यात्री फाह्यान उसी के दरबार में आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय ने नागवंश, वाकाटक, चीनी यात्रा फाह्यान, सॉरी चंद्र कहाँ थे? चंद्रगुप्त द्वितीय ने नागवंश, वाकाटक वंश, कदम वंश से वैवाहिक संबंध स्थापित किए। कुमारगुप्त मंदसौर अभिलेख, जिसकी रचना वत्स भट्टी ने की थी, उसमें कुमारगुप्त से शासन की, उसके शासन की जानकारी मिलती है। कहां से? कुमार मंदसौर अभिलेख से। स्कंदगुप्त की बात की जाए तो 455 से चार सौ सड़सठ ईस्वी।
जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार स्कंदगुप्त ने हूणों के आक्रमण को विफल किया था। प्रशासनिक सुविधा के लिए स्कंदगुप्त ने अपनी राजधानी अयोध्या स्थानांतरित कर दी थी। तो यह भी एक महत्वपूर्ण तथ्य है। प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त का अभिलेख भी कहा जाता है इसको। सती प्रथा का प्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश के एरण अभिलेख से प्राप्त होता है। फाह्यान चीनी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में आया था। नालंदा विश्वविद्यालय कुमारगुप्त द्वारा स्थापित किया गया, याद रखिएगा। मृच्छकटिकम जो शूद्रक द्वारा रचित था, रावणवध वत्स भट्टी द्वारा, अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास द्वारा, आर्यभट्टियम आर्यभट्ट द्वारा और नीतिसार नीतिसार ये कामंदक की प्रमुख रचनाएँ हैं। ये प्रमुख पुस्तक हैं, उनके लेखक हैं। इसको हम बोलेंगे नहीं क्योंकि इससे क्या होगा कि समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा। आप लोग इसको देख लीजिएगा, रट लीजिएगा। हमने जो महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं उनकी लिस्ट पहले ही दे रखी है, ठीक। किसने क्या उपाधि धारण की थी? श्रीगुप्त ने महाराज की, घटोत्कच ने महाराज की, चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजा धीराज की, चंद्रगुप्त ने पराक्रमांक, समुद्रगुप्त ने पराक्रमांक और अप्रतिरथ की, चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमांक और विक्रमादित्य की, कुमारगुप्त प्रथम ने महेंद्रादित्य और शक्रादित्य की, स्कंदगुप्त ने क्रमादित्य की। तो ये सब का काल भी याद रखिएगा, कौन पहले आया कौन बाद में। स्कंदगुप्त के बाद क्रमशः पुरुगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, बुद्धगुप्त, नरसिंहगुप्त, बलादित्य, कुमारगुप्त तृतीय जैसे शासक हुए। समुद्रगुप्त को बी ए स्मिथ ने भारतीय नेपोलियन कहा है। नवरत्न चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। हूणों का हमला स्कंदगुप्त के काल में हुआ। लिच्छवी दौहित्र एवं संगीतज्ञ सम्राट समुद्र ये सॉरी लिच्छवी जो है दौहित्र एवं संगीतज्ञ किसको कहते हैं? सम्राट समुद्रगुप्त को। वीणा वादन प्रकार के सिक्के समुद्रगुप्त ने तथा विवाह प्रकार के सिक्के चंद्रगुप्त प्रथम ने चलाए थे। ठीक है, विवाह प्रकार अर्थात वरमाला डालते हुए या फिर डोली में जाते हुए जो सिक्के थे ये चंद्रगुप्त प्रथम ने और समुद्रगुप्त ने वीणा बजाते हुए अपने आप को प्रस्तुत किया था सिक्कों पर। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त के समय हुई थी। चंद्रगुप्त द्वितीय के समय चीनी यात्री फाह्यान भारत आया था। ये संबंधित चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के संबंधित नौ रत्न थे। इन किससे संबंधित? छप्पड़क ज्योतिष विद्या से, धन्वंतरी चिकित्सा से, कालिदास नाटक एवं काव्य से, अमर सिंह शब्दकोश रचना से, वराहमिहिर ज्योतिष विज्ञान से, वरुचि व्याकरण से, शंकु वास्तुकला से, वेताल भट्ट जादू से, हरखेण कवि कविता संबंधित है। प्रमुख मंदिर जो है गुप्त काल के, भूमरा जो सतना में स्थित शिव मंदिर है, तिगवा का जबलपुर में स्थित विष्णु मंदिर है, देवगढ़ झांसी में स्थित दशावतार मंदिर, शिरपुर में लक्ष्मण मंदिर है, उदयगिरी विष्णु मंदिर है, भीतर गांव कानपुर में स्थित है ईंटों का विष्णु मंदिर है, भीतरी ईंटों का मंदिर है, नालंदा बौद्ध विहार खो सतना में स्थित है शिव मंदिर है, नचना कुठार पार्वती मंदिर है।
मेहरौली का लौह स्तंभ लेख दोस्तों चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से संबंधित है। इन, इनका जो है संस्थापक चंद्रगुप्त द्वितीय को माना जाता है। हूण आक्रमण जो प्राचीन भारत का अंतिम विदेशी हमला भी कहा जाता है, स्कंदगुप्त के काल में हुआ था। गुप्त काल के शासक दैवी उपाधियाँ धारण करते थे। तो पूछता है किस काल के शासक दैवी उपाधियाँ धारण करते थे? तो गुप्त वंश के। गुप्त शासकों द्वारा सर्वाधिक अभिलेख जारी किए गए जिनकी भाषा संस्कृत थी। गुप्त काल में पुनः विशेषाधिकार एवं वर्णाश्रम पर आधारित समाज का गठन हुआ तथा वर्तमान हिंदू संस्कृति का आधारीकरण हुआ। हर्षवर्धन के बारे में पढ़िए, 606 से छह ईस्वी में आते हैं, पूर्व उत्तर गुप्तकालीन शासक थे। मधुबन और बांसखेड़ा अभिलेख से हर्षवर्धन के पूर्वजों के विषय में जानकारी मिलती है। हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश के सबसे योग्य शासक के साथ ही साथ विद्वान शासक भी थे। उसने प्रियदर्शिका रत्नावली नागानंद, प्रियदर्शिका रत्नावली नागानंद नाटक जो थे ये संस्कृत में लिखे थे खुद हर्षवर्धन ने। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की थी। हर्षवर्धन ने अपने दरबार में कादम्बरी और हर्षचरित के रचयिता बाणभट्ट, हाँ, कादम्बरी और हर्षचरित की इसकी रचना की थी ये बाणभट्ट की। इसके अलावा बाणभट्ट ने पूर्व पीठिका नामक ग्रंथ की रचना की है। सुभाषित वली के रचयिता मयूर और चीनी विद्वान हेनसांग सियुकी में इनका जो है वर्णन है इनकी यात्राओं का, उसको आश्रय प्रदान किया था हर्षवर्धन ने। अब गुप्तोत्तर काल से तुर्की राज की स्थापना तक जो भी चीजें हैं उनको देख लेते हैं। लगभग 550 ईस्वी तक गुप्त साम्राज्य का पतन हो गया। इस वंश का अंतिम शासक कुमारगुप्त द्वितीय था। गुप्त साम्राज्य के विघटन से जो राजनीतिक शक्ति शून्यता पैदा हुई उसे भरने हेतु छोटे बड़े सामंती राजाओं के बहुकोड़ी संग्रह या बहुकोड़ी संघर्षों से राजनीतिक एकता प्रभावित हुई। आर्थिक एवं सांस्कृतिक विकास भी प्रभावित हुआ, किंतु इस काल में बड़े पैमाने पर मंदिरों का निर्माण रोचक घटना माना जाता है। राजनीतिक स्तर पर क्षेत्रीय शक्तियों का उदय तथा इनके बीच टकराव इस काल में आम बात थी। तो पुष्यभूति वंश का देख लेते हैं वर्धन वंश में, या वर्धन वंश भी कहते हैं इनको। सातवीं शताब्दी के प्रारंभ में पुष्यभूति वंश के हर्षवर्धन के नेतृत्व में एक बड़े साम्राज्य का निर्माण राजनीतिक एकता में विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जाता है। हर्ष के समय उत्तर भारत में अनेक सामंती शक्तियों का उदय हुआ तथा दक्षिण भारत में चालुक्य वंश के पुलकेशिन द्वितीय के नेतृत्व में शक्तिशाली राज्य की स्थापना हुई। बाणभट्ट के ऐतिहासिक ग्रंथ हर्षचरित से एवं हेनसांग की सियोकी से हर्षवर्धन की हर्षवर्धन की उपलब्धियों का परिचय प्राप्त होता है। बंगाल के गौड़ वंश नरेश शशांक, पंजाब के हूण हर्षवर्धन के ये शत्रु थे। उत्तर भारत पर विजय स्थापित करके कन्नौज को अपनी राजधानी इन्होंने बनाई थी। हर्ष की प्रारंभिक राजधानी थानेश्वर थी। हर्षवर्धन हेनसांग के प्रभाव के कारण शैव शैव से बौद्ध बन गया था। किसके? हेनसांग के प्रभाव कारण। प्रयाग में धर्म संसद का आयोजन हर्ष की उदारता को प्रकट करती है।
किंतु दक्षिण भारत में चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय से हर्षवर्धन पराजित हुआ था। हर्ष के बाद पुनः राजनीतिक केंद्रीकरण का युग शुरू हो जाता है। कन्नौज का द्विपक्षीय संघर्ष बहुत महत्वपूर्ण है। हर्ष के पश्चात कन्नौज विभिन्न शक्तियों के आकर्षण का केंद्र बन गया। इसे वही स्थान प्राप्त हुआ जो गुप्त काल तक मगध का रहा। उत्तर भारत का चक्रवर्ती शासक बनने के लिए कन्नौज पर अधिकार करना आवश्यक समझा जाने लगा। गंगा यमुना के मध्य स्थित दोआब एवं व्यापारिक दृष्टि से कन्नौज महत्वपूर्ण था। आठवीं शताब्दी में कन्नौज पर अधिकार करने के लिए तीन बड़ी शक्तियों, गुर्जर प्रतिहार और राष्ट्रकूट तथा पाल के बीच, गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट वंश तथा पाल के बीच संघर्ष प्रारंभ हो गया, जिसे त्रिपक्षीय संघर्ष कहा जाता है। उस समय कन्नौज पर शक्तिहीन आयुध शासकों का शासन था। 200 वर्षों तक चले इस संघर्ष में अंतिम विजय किसको मिली? गुर्जर प्रतिहार शासकों को मिली थी। राजपूतों की बात की जाए तो चंद बरदाई के पृथ्वीराज आसो के अग्निकुंड सिद्धांत के अनुसार चार राजपूत कुल प्रतिहार, परमार, चालुक्य, चौहान है। इसी काल में मुस्लिम हमलों से सीमाएँ, सीमाओं की सुरक्षा में राजपूतों ने प्रमुख भूमिका निभाई थी। दक्षिण भारतीय राज्यों में प्रमुख जो थे सातवाहन, चालुक्य, राष्ट्रकूट और पल्लव वंश थे। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के निर्माण में राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा का कल्या, कैलाश मंदिर, ऐरा से याद रखिएगा, एलोरा राष्ट्रकूट। पल्लव वंश के द्वारा महाबलीपुरम के मंदिर यूनेस्को की सूची में शामिल है। उत्तर भारत जब विदेशी हमलों से प्रभावित हो रहा था तब दक्षिण भारत अपने समाज एवं संस्कृति को दृढ़तापूर्वक बनाए रखा इसने। दक्षिण भारतीय राज्यों में राष्ट्रकूट एवं पल्लव अपनी शक्ति एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों के लिए विख्यात है। राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा का कैलाश मंदिर तथा पल्लव वंश के द्वारा महाबलीपुरम के मंदिर यूनेस्को सूची में भी शामिल हैं। इसी बीच इस्लाम के महान सिद्धांतों पर अर्थात एकेश्वरवाद एवं भ्रातृत्ववाद पर आधारित मुस्लिम राज्य का उदय एवं विकास, जिसका प्रभाव खलीफा उमर के समय से ही भारत पर हमले के रूप में शुरू होकर क्रमशः 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम, जो पहला विदेशी आक्रमण, अरबी आक्रमण भी कहा जाता है, 1000 से 1027 ईस्वी में 17 हमलों, अर्थात मोहम्मद बिन कासिम का 17 हमला, महमूद गजनवी। एक बात याद रखिए दोस्तों कि जो हमला था मोहम्मद बिन कासिम का, ये खलीफाओं का 15वां हमला था। इसके पहले 14 हमले हुए थे जिसमें ये असफल हुए थे, हार गए थे, लेकिन 15वें में मोहम्मद बिन कासिम के जो नेतृत्व में था उसमें विजयी हुए थे। ये 17 हमला संबंधित है महमूद गजनवी। महमूद गजनवी ने भारत में 17 बार आक्रमण किया और खूब धन वैभव लूट कर ले गया। इसके अलावा मोहम्मद बिन कासिम का युद्ध किससे हुआ था? तो दारा प्रथम, दारा से हुआ था, ठीक है ना, या जिसको दाहिर भी कहा जाता है, ठीक है, सिंध का शासक था, उसके साथ युद्ध हुआ था।
ग्यारह सौ पचहत्तर से बारह सौ से बारह सौ छह ईस्वी के मध्य मोहम्मद गोरी के रूप में आता है। इतिहासकार ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय तृतीय की पराजय एवं मोहम्मद गोरी की विजय से ही आगे मध्यकाल कालीन इतिहास का प्रारंभ मानते हैं, जो सल्तनत काल शुरू होता है। पहली बार याज्ञवल्क्य एवं नारद स्मृति में महिलाओं के प्रति उदारता का परिचय मिलता है। कायस्थ का वर्णन जो है एक नई जाति के रूप में सर्वप्रथम याज्ञवल्क्य स्मृति में ही मिलता है। चंदबरदाई के पृथ्वीराज रासो के अनुसार आबू पर्वत से उत्पन्न क्षत्रिय हैं चालुक्य, चौहान, गुर्जर, प्रतिहार और परमार, ये पांच। मालवा के परमार वंश का महानतम शासक दोस्तों भोज हुआ। कलम एवं तलवार दोनों में यह धनी था। धारा नगरी एवं यहाँ निर्मित सरस्वती मंदिर यादगार धरोहर है। चंदेल मध्य भारत के शासक थे। नन्नुक संस्थापक चंदेल वंश के थे, जबकि विद्याधर चंदेल वंश का महानतम शासक था। खजुराहो के मंदिर मंदिरों के कारण यह वंश अमर है। खजुराहो खच से याद रखिएगा, खजुराहो चंदेल। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक दोस्तों हरिश्चंद्र और महानतम शासक मिहिर भोज था। वैष्णव धर्म के संरक्षक त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम सफलता इसी वंश को मिली थी, गुर्जर प्रतिहार वंश को। प्रतिहारों ने ही पश्चिम से अरबी मुस्लिम हमलों से भारत की रक्षा की थी। श्रेणी एक व्यापारियों की संस्था थी। अशोक के शिलालेख को सबसे पहले टी पैंथलर ने खोजा था। मास्की गुर्जरा नेट्टूर उद्गोलम अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है। ये सब आप देख ही चुके हैं। ये महत्वपूर्ण राज्यों के संस्थापक हैं, उनकी राजधानी है, इनको आप जरूर याद रखिएगा। किस, किस राज्य का कौन संस्थापक था, राजधानी क्या थी, इसकी लिस्ट है, इसको बार बार पढ़ लीजिएगा। इसको रोक करके वीडियो कुछ देर देख लीजिएगा और इसको याद जरूर कर लीजिएगा, पूछेगा जरूर। भारत आने वाले विदेशी यात्रियों का क्रम कौन सा है दोस्तों? सही, मेगास्थनीज, फिर फाह्यान, फिर ह्वेनसांग। प्राचीनतम शिक्षा केंद्र जो है तक्षशिला विश्वविद्यालय है। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त ने कराई थी। विक्रम विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मपाल ने कराई थी। दक्षिण भारतीय राज्यों का सर्वप्रथम अभिलेखी परिचय अशोक के तेरहवें शिलालेख से प्राप्त होता है। ताम्रलिप्ति पूर्वी तट पर स्थित भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह था। कहाँ था? पूर्वी तट पर। भूमि अनुदान देने की प्रथा सातवाहनों ने शुरू की थी। अरिकमेडु दक्षिण भारत में स्थित एक रोमन बस्ती थी। जीवक धनवंतरी एवं सुश्रुत चिकित्सक थे। सर्वाधिक अभिलेख जारी करने जीवक देखिए बहुत बुद्ध का समकालीन था, ठीक है।
सर्वाधिक अभिलेख जारी करने वाला वंश गुप्त वंश था। शक संवत अठहत्तर ईस्वी में जो कनिष्क के राज्यारोहण संबंधित था। नीतिसार ये कामंदक का राजनीतिक विषयक गुप्तकालीन ग्रंथ है। राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत चंदबरदाई के पृथ्वीराज रासो के अग्निकुंड से जुड़ा हुआ है। त्रिपक्षीय शक्तियों में उत्तर भारत में सबसे शक्तिशाली गुर्जर प्रतिहार, दक्षिण में राष्ट्रकूट हुए। अनुलोम विवाह ऐसी पद्धति जिसमें वर का वर्ण, ये दोस्तों एक बार एक जगह मैं गलत बोल गया था, इसको सही कर लीजिएगा। चार वंशों की मैं पांच बोल गया था गलती, चालुक्य, चौहान, गुर्जर प्रतिहार और परमार, इसका वर्णन है चंदबरदाई के पृथ्वीराज रासों में। त्रिपक्षीय शक्तियों में उत्तर भारत में सबसे शक्तिशाली गुर्जर प्रतिहार, दक्षिण भारत में राष्ट्रकूट हुए। अनुलोम विवाह ऐसी पद्धति थी जिसमें वर का वर्ण कन्या से उच्च होता है, प्रतिलोम में कन्या का वर्ण वर से उच्च होता है। गंधार एवं मथुरा कला शैली मूर्ति कला की शैली है। नागर बेसर एवं द्रविड़ शैली मंदिर निर्माण संबंधित है। दक्षिण भारत में सबसे बड़े साम्राज्य का निर्माण चोल वंश ने किया था। चोल अपनी नौसेना तथा पंचायतों की स्वायत्तता के लिए प्रसिद्ध थे। आर्यभट्ट गुप्त काल के महान खगोल शास्त्री एवं गणितज्ञ थे। अजातशत्रु अजातशत्रु गौतम बुद्ध के समकालीन थे। कौटिल्य का शास्त्र संस्कृत भाषा में राजनीति एवं प्रशासन पर प्रमाणिक ग्रंथ है। उसने छह लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को जीत लिया। यह कथन प्लूटार्क का है चंद्रगुप्त मौर्य के संदर्भ में। यूनानी ग्रंथों में चंद्रगुप्त को सैंड्रोकोटस एवं एंड्रोकोटस कहा गया है। शीशे के सिक्के सर्वप्रथम सातवाहनों ने जारी किए। चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवण बेलगोला में उपवास के द्वारा प्राण त्यागा। चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का शासक था, अनुयायी था। अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी था। खजुराहो मंदिर चंदेल शासकों ने बनवाया था। एलोरा का कैलाश मंदिर राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने बनवाया। तंजौर का बृहदीश्वर मंदिर चोल वंश के शासकों ने बनवाया। वैदिक काल में रत्निन शब्द मंत्रियों के लिए प्रयुक्त होता है। राजतरंगिणी कल्हण द्वारा संस्कृत भाषा में लिखा कश्मीर का इतिहास है। कृत्य कल्प तरु लक्ष्मीधर के द्वारा लिखित विधि एवं शासन पद्धति पर प्रकाश डालता है। इस काल में स्त्रियों की दशा अत्यंत दयनीय हो गई। दक्षिण के कदम्ब, गंग, होयसल, राष्ट्रकूट तथा पश्चिमी चालुक्यों ने जैन धर्म को संरक्षण प्रदान किया। भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार की प्रतीक वाग्देवी की मूर्ति को परमार भोज ने प्रतिष्ठापित करवाया था। अपने अभिलेखों में हिंदी की देवनागरी लिपि का प्रयोग करने वाला प्रथम राजवंश चंदेल है। बिजोलिया अभिलेख में चौहानों की पूरी वंशावली मिलती है। दिल किसमें? बिजोलिया अभिलेख में। दिलवाड़ा के जैन मंदिर में जैन तीर्थंकर आदि आदिनाथ की मूर्ति है। ऐतिहासिक दृष्टि से दिल्ली का संस्थापक अनंगपाल तोमर को माना जाता है, जिसका उल्लेख पृथ्वीराज रासो मिलता है, जिसमें इसे ढिल्ली या ढिल्लिस कहा गया है। ये प्रमुख सभी वंश हैं उस समय के, आप इसको भी देख लीजिएगा, याद रखिएगा।
अब प्राचीन भारत विविध एवं अब जो क्वेश्चन पूछे गए हैं पूछे जा सकते हैं, कुछ और पॉइंट्स देख लीजिए, ठीक है, तेजी से। पहली बार याज्ञवल्क्य एवं नारद स्मृति में महिलाओं के प्रति उदारता का परिचय मिलता है। कायस्थ जो लेखक वर्ग था, एक नई जात के रूप में सर्वप्रथम याज्ञवल्क्य स्मृति में इनका वर्णन है। चंद्रबरदाई के पृथ्वीराज रासो के अनुसार आबू पर्वत से उत्पन्न क्षत्रिय चालुक्य, चौहान, गुर्जर, प्रतिहार और परमार वंश है। मालवा के परमार वंश का महानतम शासक भोज था। कलम एवं तलवार दोनों में यह धनी था। धारा नगरी एवं यहाँ निर्मित सरस्वती मंदिर यादगार धरोहर है इसके। चंदेल मध्य भारत के शासक थे। नन्नुक संस्थापक चंदेल वंश का था, जबकि विद्याधर महानतम शासक हुआ। खजुराहो के मंदिर के कारण यह वंश अमर है। श्रेणी व्यापारियों की संस्था थी। अशोक के शिलालेख को सबसे पहले खोजा टी पैंथलर ने। मास्की गुर्जरा नेट्टूर उद्गोलम अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है। जोना जूनागढ़ अभिलेख में सुदर्शन झील के निर्माता रुद्रदामन, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और स्कंदगुप्त को माना जाता है। हालांकि इसका निर्माण चंद्रगुप्त मौर्य ने कराया था, बाद में इसका उद्धार करवाया क्रमशः अशोक, रुद्रदामन और स्कंदगुप्त ने। संगम साहित्य दक्षिण भारत के तमिल साहित्य हैं, जिनका विकास चोल, चेर, पांड्य राजाओं के संरक्षण में हुआ था। प्राचीनतम शिक्षा केंद्र तक्षशिला विश्वविद्यालय है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना धर्मकाल धर्मपाल ने की थी। दक्षिण भारत के राज्यों का सर्वप्रथम अभिलेखी परिचय अशोक के तेरहवें शिलालेख से प्राप्त होता है। ताम्रलिप्ति पूर्वी तट पर स्थित भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह थी। भूमि अनुदान देने की प्रथा सातवाहनों ने शुरू की थी। अरकमेडु दक्षिण भारत में स्थित एक रोमन बस्ती थी। जीवक धनवंतरी एवं सुश्रुत चिकित्सक थे। सर्वाधिक अभिलेख जारी करने वाला वंश गुप्त वंश था। शक संवत अठहत्तर ईस्वी में जो कनिष्क के राजारोहण संबंधित है। नीतिसार कामंदक का राजनीतिक विषयक गुप्तकालीन ग्रंथ है। राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत चंद्रबरदाई के पृथ्वीराज आसो में अग्निकुंड से जुड़ा हुआ है। त्रिपक्षीय शक्तियों में भारत, उत्तर भारत में सबसे शक्तिशाली गुर्जर प्रतिहार, दक्षिण भारत में राष्ट्रकूट हुए। अनुलोम विवाह ऐसी पद्धति देख लिए, प्रतिलोम विवाह में यह होता है। गंधार एवं मथुरा कला शैली मूर्तिकला शैली थी। नागर, बेसर एवं द्रविड़ शैली मंदिर निर्माण संबंधित है। दक्षिण भारत में सबसे बड़े साम्राज्य का निर्माण चोल वंश ने किया। चोल अपनी नौसेना एवं पंचायतों की स्वायत्तता के लिए प्रसिद्ध थे। आर्यभट्ट गुप्तकाल के महान खगोल शास्त्री एवं गणितज्ञ थे। शीशे के सिक्के सर्वप्रथम सातवाहनों ने जारी किए। चंद्रगुप्त मौर्य ने श्रवण बेलगोला में उपवास के द्वारा प्राण त्यागा। चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का संस्थापक था, जो जैन धर्म का अनुयायी था। अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी था। खजुराहो मंदिर चंदेल शासकों ने बनवाया। एलोरा के कैलाश मंदिर राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने बनवाया। ये प्रमुख प्राचीन मंदिर हैं, उनके निर्माणकर्ता पूछते हैं। तो पुरी का जगन्नाथ मंदिर नागर शैली में बना है अनंत वर्मा। चौदह गंग या या अनंत वर्मन के नाम से प्रसिद्ध हैं, उन्होंने करवाया था। कोणार्क का सूर्य मंदिर नागर शैली में नरसिंह देव ने, गंगवंश के ये भी थे। खजुराहो का मंदिर जो है नागर शैली में चंदेल शासकों ने करवाया था। कंदारिया महादेव का मंदिर <clears throat> नागर शैली में बना है, धंगदेव चंदेलों ने करवाया था। दिलवाड़ा का जैन मंदिर दोस्तों नागर शैली में राष्ट्रकूट वंश ने करवाया था। कैलाश जो एलोरा का मंदिर है बेसर शैली में राष्ट्रकूट वंश ने। दशावतार मंदिर है बेसर शैली में गुप्तकाल में गुप्त वंशी है। एलिफेंटा की गुफा बेसर शैली में राष्ट्रकूट वंशी। मामलपुरम का जो मंदिर है द्रविड़पुर में, अभी हाल ही में मोदी जी गए भी थे मामलपुरम में, पल्लव वंश। कैलाश जो कांची कैलाश मंदिर है द्रविड़ शैली में बना हुआ है, पल्लव वंश ने करवाया था। बैकुंठ पेरुमल मंदिर द्रविड़ शैली में राजा रामचोल ने करवाया था। बृहदेश्वर तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर द्रविड़ शैली में राजेंद्र चोल ने, और गंगई कोंड चोलपुरम ये द्रविड़ शैली में बना, पांडवंशीय शासक ने करवाया था इसको। तो ये पूरा प्राचीन इतिहास इसमें समाहित है, आपको इसमें इस वीडियो में पूरा प्राचीन इतिहास मिल जाएगा। बाकी जो तथ्य होंगे परीक्षा उपयोगी अन्य तथ्य कोडिंग वगैरह वो हम ग्रुप में देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।